हेलो स्टूडेंट, तो आज अपन DCM Test Series 2021 में बेटा बात करते हैं टेस्ट नंबर 27। तो DTS27 में अपने मैथमेटिक्स के टॉपिक हैं permutation, combination, probability and complex number, ठीक है। तो इस पेपर में टोटल 3 सेक्शन है, section A, section B and section D. Section A में टोटल 11 क्वेश्चन है, जिसमें से स्टार्टिंग के 5 क्वेश्चन सिंगल चॉइस के हैं और 6 क्वेश्चन में टू बाई टू के 3 पैसेजेज हैं, ठीक है। आफ्टर दैट सेक्शन बी में 7 मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चन है और सेक्शन डी में बेटा अगेन इंटीजर के 7 क्वेश्चन है। तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। तो देखो क्वेश्चन फर्स्ट is, question first बोला गया है कि the total number of 3 digit numbers of different digit. आपको 3 डिजिट का नंबर फॉर्म करना है, डिफरेंट 3 डिजिट, सारी की सारी डिजिट आपकी क्या बोलो डिफरेंट है। 3 digit number different digit in which middle digit is less than 8। जो मिडिल डिजिट है वो आपकी 8 से लेस है, but more than sum of the other 2 digit, but उसका जो सम है वो आपका ज्यादा है फर्स्ट और लास्ट डिजिट से। तो देखो इस क्वेश्चन में क्या करना है बेसिकली अपन को, जैसे लेट इसमें आपको केस अराइज करोगे, फर्स्ट केस क्या है, जैसे लेट ये आपका 3 डिजिट का नंबर है, तो फर्स्ट केस में बोल सकते हैं अपन, जैसे लेट सिंपल सी बात है कि मिडिल डिजिट आपको 8 से कम लेनी है, तो मिडिल डिजिट को ले सकते हो आप 1, 0 ले नहीं सकते, क्योंकि मिडिल डिजिट को अगर 0 लोगे ना तो इन दोनों का सम मिडिल डिजिट से लेस हो ही नहीं सकता ना, क्योंकि मिनिमम इधर तो 0 आ नहीं सकता, तो इधर आप 1 लोगे इधर 0 लोगे तो मिनिमम सम आपका फर्स्ट और लास्ट का 1 होगा। इसका मतलब आपको इसमें मिनिमम 2 तो लेना ही पड़ेगा आपको, ठीक है। मिडिल डिजिट आपकी मिनिमम 2 होगी, 2 ले सकते हैं। उसके बाद अगला केस क्या होगा, आप मिडिल डिजिट को 3 लेट कर सकते हो, सिमिलरली मिडिल डिजिट को आप, तो टोटल केस अराइज करने पड़ेंगे इस क्वेश्चन में, ठीक है। 4 अराइज कर सकते हैं, 4 के बाद मिडिल डिजिट को आप ले सकते हो बेटा 5। नेक्स्ट देखो सिंपल टेंशन मत लो, मिडिल डिजिट को 6 ले सकते हैं और मिडिल डिजिट को 7, क्योंकि क्वेश्चन में लगा लेस देन 8, ये सारे ऑप्शंस होंगे, टोटल 3 3 6 ऑप्शंस है। तो देखो अब इसके बाद क्या करना अपन को, आपने अगर मिडिल डिजिट को 2 सेलेक्ट किया तो मिडिल डिजिट को 2 लेने के बाद फर्स्ट और लास्ट डिजिट का जो समय बेटा वो आना चाहिए अपना कितना, फर्स्ट और लास्ट डिजिट का जो सम है वो आपका टू से लेस होना चाहिए। बोला गया ना कि sum of other two digit, middle digit is less than it and but more than sum of other two digit. तो मिडिल डिजिट का जो सम है वो अदर टू डिजिट के सम से क्या होगा, ग्रेटर होगा। तो सिंपल सी बात यही है, ये टू आ गया तो फर्स्ट और लास्ट का सम ओनली वन आ सकता है या जीरो आ सकता है, तो जीरो तो आ नहीं सकता, तो उसका एक ही ऑप्शन है, इसमें फिल करोगे आप वन कॉमा जीरो, एक ही ऑप्शन आ गया कि इसको वन कॉमा जीरो से फिल करोगे, तो इसके अकॉर्डिंग वन आंसर आया। अगला अगर ये सम आपका थ्री है, ये मिडिल डिजिट अगर थ्री है तो फर्स्ट और लास्ट का जो समय ये मैक्सिमम क्या आ सकता है, या तो वन आ सकता है या टू आ सकता है। तो इसका सम वन कब कब आ सकता है, जब आप वन कॉमा जीरो लोगे, बस सम वन आने का एक ही तरीका है वन कॉमा जीरो। उसके बाद अगर इसका सम टू आना चाहिए, मेरी बात को सुनो दोबारा, ये अपन को टू था तो इसका सम वन आना चाहिए तो वन कॉमा जीरो, ये थ्री है तो इन दोनों का सम थ्री से लेस आना चाहिए, तो थ्री से लेस आपका वन आ सकता है, टू आ सकता है, तो वन आने का तो यही ऑप्शन होगा ना अगेन वन जीरो। और इन दोनों का सम आपका ओनली टू आना चाहिए, तो देखो टू आने के ऑप्शन क्या होंगे, टू जीरो ले सकते हो या फिर बस एक ही ऑप्शन है, क्योंकि वन वन के लिए मना किया गया है, ऑल डिजिट आर डिफरेंट, तो इसके लिए वन आंसर आ गया, इसके अकॉर्डिंग इसका टू आंसर आ गया। सिमिलरली अगला देखो, ये अगर सम है तो सम में अगेन फर्स्ट और लास्ट डिजिट का सम आप क्या ला सकते हो, वन ला सकते हो, टू ला सकते हो और थ्री ला सकते हो। तो ये सम वन आना चाहिए तो उसके आंसर तो एक ही ऑप्शन है। ये सम अगेन टू आना चाहिए तो इसके ऑप्शन भी अपने पास टू है। प्लस ये सम थ्री कब कब आ सकता है, तो देखो थ्री लाने के लिए काम करो, अगर थ्री लेके आना है तो इधर जैसे मैंने थ्री लिया फर्स्ट प्लेस पे, ये तो फोर हटाओ, इस पे जीरो ले सकते हैं, थ्री लाना है तो थ्री जीरो आ गया। थ्री के बाद अगर इसको टू किया तो वन आ सकता है, इसको वन किया तो ये टू आ सकता है, डिजिट सारी डिफरेंट है। तो कितना आंसर आया बोलो, थ्री आंसर। थ्री का मतलब ये टोटल सम कितना आ गया बोलो, सिक्स आ गया, ठीक है। इसी के बाद एक काम और करते हैं अपन, फाइव की बात करोगे तो ये सम फाइव आना चाहिए, तो फाइव आने का मतलब सॉरी ये फाइव है तो इन दोनों डिजिट का सम फाइव से लेस आना चाहिए, तो फाइव से लेस वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है। तो वन आने का ऑप्शन एक है, टू आने के ऑप्शन टू है, थ्री आने के ऑप्शन सिक्स है। अब फोर और देख लो तो लिख देते हैं इसको one plus two plus six plus, हाँ भाई ये सम फोर कब कब आ सकता है, तो वही सेम प्रोसीजर, फोर के साथ जीरो आ सकता है, थ्री के साथ वन आ सकता है, टू के साथ टू, ये तो गलत है ना। अगला four zero three one two two और वन थ्री आ सकता है, और तो इसके भी अपने पास वंस अगेन कितने ऑप्शन है बोलो, थ्री ऑप्शन है, तो थ्री ऐड और कर देना, तो कितना आ गया, तो इस तरीके से ट्वेल्व आ गया। क्या आ गया बोलो, ट्वेल्व। फोर के बाद फाइव के बाद सिक्स की बारी, सेवन की बारी, जैसे इन सारे आंसर्स को आप ऐड करोगे तो आपका सेकंड ऑप्शन आंसर में आ जाएगा, ठीक है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है। चलो उसके बाद देखो क्वेश्चन सेकंड में क्या बोला गया है, आपको I one, I two, I three, three integration given है डेफिनेट, और सबकी लिमिट है जीरो से पाई फोर, ठीक है। जैसे I one का मीनिंग है जीरो से पाई फोर, एक्स की power two thousand eight into ten x की पावर टू थाउजेंड एट, अगले में पावर टू थाउजेंड नाइन है दोनों पे, और अगले में पावर है टू थाउजेंड टेन। तो आपको बताना है कि I one I to का करेक्ट ऑर्डर क्या होगा, कौन किससे बड़ा कौन किससे लेस होगा। तो देखो ये आपको पता होगा, जैसे लेट I one की अगर बात करोगे तो I one का मीनिंग है जीरो से पाई बाई फोर, दोनों पे पावर सेम है तो एक साथ लगा सकते हैं ना, तो x into ten x की power two thousand eight, yes sir. अब एक सिंपल सी बात समझे आप, आपको पता होना चाहिए जीरो से पाई फोर जो x की वैल्यू है, जो इंटीग्रेशन की लिमिट है, इसका मीनिंग क्या है, x की वैल्यू है। तो जीरो से पाई फोर आपका जीरो से वन के बिटवीन है, पाई बाई फोर की वैल्यू वन से लेस है, इसका मतलब x आपका वन से लेस है, x आपका वन से लेस है, और जीरो से पाई फोर में टेन एक्स की वैल्यू भी वन से लेस होगी, तो वन से लेस को वन से लेस से मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू क्या होगी, वन से लेस। तो ये तो है वन से लेस की पावर टू थाउजेंड एट, अगले आई टू में वन से लेस की पावर टू थाउजेंड नाइन और अगले में वन से लेस की पावर टू थाउजेंड नाइन। तो सिंपल सी बात क्या होगी बताओ, वन से लेस की पावर को जब आप इंक्रीज करोगे तो उसकी वैल्यू डिक्रीज करेगी, और वैल्यू अगर डिक्रीज करेगी इस फंक्शन की तो इंटीग्रेशन की जो डेफिनेट इंटीग्रेशन की वैल्यू है वो भी आपकी क्या करेगी, वो डिक्रीज करेगी। यस सर। तो क्या समझ आया अपन को कि जीरो से पाई फोर में x टेन एक्स की पावर टू थाउजेंड एट ग्रेटर होगा दिस पार्ट से, ग्रेटर होगा दिस पार्ट से, तो इंटीग्रेशन लगाओगे तो अगेन दिस के इंटीग्रेशन का जो आउटपुट है वो आई टू से बड़ा होगा और आई टू की वैल्यू I three से ग्रेटर होगी, तो इसके according I one greater than I two greater than I three, तो इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, चले उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सेट गिवन है आपको A equal to one two three four, number of functions from A to B are there satisfy f of f x equal to x for all x belongs to A. X की ऑल वैल्यूज ए से लेनी है अपन को, मतलब x की ऑल वैल्यूज ए, x मतलब ए की ऑल वैल्यू के लिए बात की गई है। तो बताओ ऐसे टोटल कितने फंक्शंस अपन बना सकते हैं। ठीक है, ए गिवन है आपको number of functions from A to B are there satisfy f of f x equal to x. इसमें थोड़ा गलत लिख दिया इनको, ये भी ए लिखना था बेटा, ये भी ए करो आप इसको। ठीक है, ये फंक्शन आपका ए टू ए में डिफाइन है, ये फंक्शन क्या बोलो ए टू ए में आपका डिफाइन है, ध्यान रखना। तो चलो करते हैं इसको, एफ आपका डिफाइन है फंक्शन ए टू ए में, तो देखो कैसे करना है क्वेश्चन को।
इधर भी एलिमेंट है वन टू थ्री फोर, इसमें भी एलिमेंट है वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब देखो इसके बाद क्या करना अपन को, आपको ए टू ए में फंक्शंस को फॉर्म्ड करना है, मैपिंग करनी है आपको। ए टू ए में क्या करनी है, मैपिंग। तो क्वेश्चन ये पूछा कि number of mapping find out करो और कंडीशन क्या है आपकी, f of f x is x, f of f x आपका एक्स आना चाहिए, एफ ऑफ एफ एक्स को एक्स लाना है, इसके अकॉर्डिंग आप मैपिंग करोगे। तो देखो इसको एक बार एग्जांपल के थ्रू समझो। जैसे लेट आपने क्या किया, इसमें एक्स को बेटा वन पुट किया, तो एक्स को वन पुट करने पे क्या आएगा, f of f of one equal to one. अब इसको फिल करने के दो ऑप्शन है, दो ऑप्शन क्या क्या हो सकते हैं। देखो जैसे लेट आपने क्या किया, एफ ऑफ वन की वैल्यू को वन लेट किया, एफ ऑफ वन को जब वन पुट करोगे तो this is f of one, तो इससे सोल्व करने पे आ गया again f of one equal to one. मतलब सिंपल सी बात क्या है इसमें, अगर आपको ए टू ए में एफ एक्स की मैपिंग करनी है तो उसमें दो ऑप्शन हो सकते हैं। एक ऑप्शन तो क्या है, ईच एलिमेंट की मैपिंग आप इटसेल्फ से करो, आप ए का वन का वन से, टू का टू से, थ्री का थ्री से, फोर का फोर से, तो वो इसको हंड्रेड परसेंट क्या करेगा, सेटिस्फाई। लो ना, एक्स को वन लेने पे एफ ऑफ वन वन लोगे तो again f of one one आ गया। बाई चांस अगर एक्स को टू लेते हो तो एफ ऑफ टू को अगेन टू लोगे तो again f of two two आ गया। तो एक पॉसिबल आंसर तो क्या होगा कि ईच नंबर की मैपिंग सेम नंबर से करोगे आप तो वो hundred percent f of f x equal to x को क्या करेगा बोलो, सेटिस्फाई। तो इसके अकॉर्डिंग जो नंबर ऑफ फंक्शंस है उसमें एक आंसर तो ये आ गया जब इटसेल्फ से आप मैपिंग करोगे। सेकेंड पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, देखो जैसे लेट आपने बोला सर एक काम करें, आप एफ ऑफ वन की मैपिंग करो टू से, तो देखो ना अगर एफ ऑफ वन को टू लोगे तो इसको टू पुट करने पे क्या आ गया, एफ ऑफ टू मेरा वन आ गया। तो इस केस में क्या होगा, जैसे लेट और समझ सकते हो आप, बाई चांस आपने एफ ऑफ वन की मैपिंग थ्री की तो इस बार एफ ऑफ थ्री मेरा वन आ गया, तो बात तो वही हुई ना। इसका मीनिंग क्या है कि ईच एलिमेंट का इटसेल्फ से करोगे तो सिंगल मैपिंग बनेगी सब में, ओनली वन से वन, तो एक आंसर तो आ गया। सेकेंड पॉसिबल आंसर क्या हो सकता है, देखो सेकेंड पॉसिबल आंसर में क्या होगा, पेयरिंग हो सकती है। वन का सॉरी एफ ऑफ वन को टू लिया तो टू का वन से आ गया ना, मतलब वन का रिलेशन अगर टू से है तो टू का मैपिंग आपकी वन हो सकती है। इसके बाद अगर आपने <clears throat> इन दोनों की मैपिंग की, उसके बाद क्या करोगे, लेट एक्स को आपने थ्री लिया, एक्स को थ्री लेने पे क्या आ गया, f of three, f of f of three x, तो एफ ऑफ थ्री को फोर लोगे तो f of four automatic three आ गया। तो सेकेंड मैपिंग क्या हो सकती है कि दो दो के पेयरिंग में कर सकते हो भाई। एक तो क्या थी इटसेल्फ से किया आपने तो वन आंसर आ गया। अगली मैपिंग क्या है कि वन का तो आपने किया टू से, टू का किया वन से, ऐसे समझ सकते हो विद एग्जाम्पल के थ्रू।
One two three four, one two three four. तो देखो वन की मैपिंग टू से, टू की मैपिंग वन से, तो ये इस गिवन कंडीशन को क्या करेगा, फुलफिल। उसके बाद ये जो रिमेनिंग दो हैं इनकी मैपिंग डायरेक्ट भी तो कर सकते हैं ना। ये लो अभी भी क्या प्रॉब्लम है, एफ ऑफ थ्री थ्री लेने पे एफ ऑफ थ्री थ्री होगा, एफ ऑफ फोर को फोर लेने पे एफ ऑफ फोर भी फोर होगा, ठीक है ना। इसमें पुट करोगे तो, तो सेकेंड केस कौन सा हो सकता है कि दो एलिमेंट की मैपिंग तो करो क्रॉस और रिमेनिंग टू की करो इटसेल्फ। तो सेकेंड मैपिंग में क्या करोगे, अगला क्वेश्चन ये आता है कि सर किन दो की मैपिंग अपन को उनके इंटरचेंज से करनी है, वन की टू से, टू की वन से। आप ये पेयर ले सकते हो, मैं वन की थ्री से तो थ्री की वन से कर सकता हूं ना। तो क्या करो, इन फोर में से पहले टू एलिमेंट का सिलेक्शन करो, फोर में से टू एलिमेंट जो सिलेक्ट करोगे उनकी मैपिंग तो करोगे क्रॉस यूं, तो उसको करने का एक मेथड, और इनको भी एक से करना तो एक मेथड, तो एक आंसर आ गया फोर सी टू। इस फोर सी टू का मतलब ही यही है कि आपने क्या किया बोलो, फोर में से टू की मैपिंग को तो किया इंटरचेंज, ऐसे वन का टू से, टू का वन से, और रिमेनिंग टू की मैपिंग को इटसेल्फ से किया गया। तो एक वेरायटी हो सकती है आंसर की। प्लस थर्ड केस क्या हो सकता है, दो दो की पेयरिंग में मैपिंग की जा सकती है। जैसे लेट आपने क्या बोला, वन की मैपिंग की टू से और टू की मैपिंग की वन से, और थ्री और फोर में रिवर्स अगेन, थ्री की मैपिंग फोर से और फोर की मैपिंग थ्री से। इसका मतलब आपको इन फोर एलिमेंट को दो दो के ग्रुप में डिवाइड करना है। तो कैसे करोगे, आपको क्या करना है, फोर एलिमेंट को दो दो के ग्रुप में डिवाइड करना है। तो बस जितने वे से आप इनको डिवाइड करोगे उतने ही नंबर ऑफ फंक्शंस आपके फॉर्म्ड होंगे। क्यों, तो इसको डिवाइड करने का फॉर्मूला क्या था, ये आना चाहिए, फोर को टू टू के इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है। तो क्या करते हैं, factorial four upon factorial two factorial two, और ये इक्वल ग्रुप है तो आपको टू से इसको डिवाइड भी कर देना है। तो then इसके अकॉर्डिंग क्या आ गया, twenty four upon eight is three, तो कितना आ गया, ये थ्री है, फोर सी टू की वैल्यू सिक्स होती है ना, तो सिक्स और थ्री एट, सॉरी नाइन और वन टेन, तो इसका टेन आंसर आपको फिल करना। बोलो ये सुनो, कितना आंसर फिल करना बोलो, इसका टेन आंसर करेक्ट होगा। चलें उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, find the number of functions that can be formed या that can be defined from the set A to set B. Set A से सेट बी में आपको नंबर ऑफ फंक्शंस को फॉर्म करना है such that f of i less than equal to f of j, four i less than j। क्या गिवन है, f of i less than equal to f of j और i less than j, i j से लेस है, और आपको मैपिंग करनी है वन टू थ्री की वन टू थ्री फोर फाइव से। देखते हैं एक बार रफ कॉपी में, सेट ए से सेट बी में आपको टोटल नंबर ऑफ फंक्शंस को करना फाइंड आउट। इधर ओनली थ्री एलिमेंट है वन टू थ्री, इसमें फाइव एलिमेंट है one two three four and five. अब देखो ये जो गिवन कंडीशन है इसका मीनिंग क्या है, सिंपल सी बात ये है, इनपुट आप ओनली वन टू थ्री दोगे तो जैसे लेट आपने क्या किया, आई को वन लिया, तो इसमें क्या हो सकता है, आई को वन लेने पे, अरे सिंपल सी बात ये है कि f of I less than f of j है। जैसे लेट आपने आई को वन पुट किया तो क्या आ गया, f of one is less than equal to f of j, तो उसमें जे की दो वैल्यू हो सकती है ना, जे टू हो सकता है और जे थ्री। तो जैसे लेट मैंने टू पुट किया तो क्या आ गया, f of one less than equal to f of two और f of one is less than equal to f of three. मेरी बात सुनो, आई को वन लोगे तो जे मेरा वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, फोर भी, क्योंकि आई और जे दोनों इंडिपेंडेंट है। तो थ्री आ गया, ये फोर आ गया और एफ ऑफ फाइव आ गया। समझे मेरी बात को? इसका मीनिंग क्या है, जैसे लेट आपने क्या किया, वन की मैपिंग आपने लेट वन की मैपिंग वन से की, इसमें देखो इक्वल टू आर एस का मतलब ईच एलिमेंट की मैपिंग सेम से कर सकते हैं ना। जैसे लेट एफ ऑफ वन और एफ ऑफ टू दोनों सेम हो सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। F of one f of two दोनों सेम हो सकते हैं। मेरी बात को थोड़ा क्लियरली समझना, इसमें थ्री पॉसिबल आंसर हो सकते हैं। जैसे लेट आपको वन टू थ्री की मैपिंग करोगे आप, तो एक ऑप्शन तो क्या है, सबकी मैपिंग सेम एलिमेंट से कर दो आपने। एफ ऑफ वन भी आपने वन से कर दिया, एफ ऑफ टू को भी टू वन से मैपिंग की, थ्री से थ्री से मैपिंग की, तो ये हमेशा इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई, क्योंकि इस पे क्या आ रहा है, इक्वल टू, क्या रहा बोलो इस पे इक्वल टू। तो एक पॉसिबल कॉम्बिनेशन तो क्या होगा, वन टू थ्री की मैपिंग अपन ओनली सिंगल एलिमेंट से कर सकते हैं, तो इसके टोटल फाइव ऑप्शन होंगे ना। वन टू थ्री की मैपिंग ओनली वन से कर सकते हैं एक ऑप्शन, वन टू थ्री की मैपिंग ओनली टू से कर सकते हैं, only three, only four, only five. तो फर्स्ट केस तो क्या होगा, mapping of each element in the same element, each element की मैपिंग आप ओनली सिंगल एलिमेंट से करोगे आप, तो इसके अकॉर्डिंग फाइव आंसर तो ये आ गया। प्लस थ्री की मैपिंग, वन टू थ्री की मैपिंग को फाइव में से किसी एक से करना है। अब अगला केस क्या हो सकता है, देखो सबकी मैपिंग सेम से की, सेकेंड केस में क्या करो, दो की मैपिंग तो करो सेम एलिमेंट से और एक की करो डिफरेंट से, हो सकता है ना। जैसे लेट आपने बोला सर वन और टू की मैपिंग तो की सेम से, किसी को किसी से छोटा मान सकते हो। जैसे लेट इधर आओ, वन टू थ्री है आपका, तो जैसे लेट वन की मैपिंग वन से की, टू की मैपिंग भी आपने वन से की, तो फिर थ्री की मैपिंग के लिए क्या करोगे, या तो टू लोगे या थ्री लोगे या फोर लोगे या फाइव। फिर भी उस केस में ये इस कंडीशन को क्या करेगा बोलो, सेटिस्फाई करेगा, क्योंकि आई को मैंने वन लिया तो एफ ऑफ वन अगले के इक्वल हो सकता है, तो अगला उसके बाद से बड़ा होना चाहिए ना, क्योंकि बाद वाला बड़ा होगा। आई को जैसे वन टू थ्री पुट किया आपने, तो एफ ऑफ आई अगर आपका एफ ऑफ वन अगर आपका वन आया तो एफ ऑफ टू आपका वन भी हो सकता है, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है, फोर भी हो सकता है, फाइव भी हो सकता है, ठीक है, समझे। तो सेकेंड केस में क्या करना है, दो एलिमेंट की मैपिंग तो करोगे सेम से और एक ही करोगे डिफरेंट से। इसका मतलब क्या है, सबसे पहले काम करो, थ्री एलिमेंट की मैपिंग करनी है दो एलिमेंट से, तो पहले फाइव में से दो एलिमेंट का सिलेक्शन करो, फाइव सी टू। अब आपने फाइव में से दो एलिमेंट सेलेक्ट किए, सेलेक्टेड जो टू एलिमेंट्स हैं, जैसे लेट आपने दो एलिमेंट सेलेक्ट किए वन कॉमा थ्री, तो इनकी मैपिंग करने के दो ऑप्शन हो सकते हैं। क्या क्या हो सकते हैं देखो, समझते हैं उसको। ऑप्शन ही हो सकता है कि जैसे लेट करना क्या है, फाइव में से दो एलिमेंट का सिलेक्शन किया, सेलेक्टेड टू एलिमेंट की मैपिंग करनी है थ्री के लिए। इसमें क्या होगा, हंड्रेड परसेंट इसके दो एलिमेंट की मैपिंग सेम से करोगे और अगले की डिफरेंट से। तो देखो मैं क्या क्या कर सकता हूं, जैसे लेट आपने वन की और टू की मैपिंग टू की वन से और इसकी की थ्री से, तो ये इस केस को सेटिस्फाई करेगा। या फिर क्या कर सकते हैं, वन की मैपिंग तो करो वन से और टू और थ्री की मैपिंग करो थ्री से, फिर भी पॉसिबल है। ऐसा नहीं कर सकते कि सर वन और थ्री की तो कर दो वन से, टू की कर दो थ्री से, ना, इनकी जो ऑर्डर में, क्योंकि अपन को इसको ध्यान देना है F of I less than F of J. One की मैपिंग और टू की मैपिंग सेम है तो थ्री की मैपिंग उससे ग्रेटर आनी चाहिए, या वन की मैपिंग कुछ डिफरेंट है, जैसे एफ ऑफ वन मेरा वन था तो आप अगले में क्या करोगे, टू और थ्री की मैपिंग सेम कर सकते हो लेकिन ग्रेटर से करनी है आपको। तो क्या करोगे इसमें बताओ, तो फाइव में से टू का सिलेक्शन किया, सेलेक्टेड टू एलिमेंट है सेट बी में, अब इन थ्री की मैपिंग को करने के दो ऑप्शन है, वन टू की मैंने वन से की, थ्री की थ्री से की, या फिर वन की वन से कर दो, टू थ्री की थ्री से। तो इसको फिल करने के अपने पास अगेन टू ऑप्शन हैं, ठीक है। और प्लस लास्ट केस क्या होगा देखो सभी, इसको थोड़ा करेक्ट कर देते हैं, इसके टू ऑप्शन है। और अगले केस में क्या करोगे, all mappings are different, all element की मैपिंग करो डिफरेंट से। इसका मीनिंग फाइव में से कोई भी तीन सेलेक्ट कर दो और उसको फिल करने का एक ही ऑप्शन है, पहले लेस फिल करोगे फिर ग्रेटर फिर ग्रेटर। इधर वन टू थ्री है, उन फाइव में से थ्री लेट आपने सेलेक्ट किया, वन थ्री और फोर फाइव, तो क्या करोगे, इसको इससे करना पड़ेगा, इसको इससे और इसको इससे, क्योंकि इनकी जो ऑर्डर में मैपिंग करोगे F of I less than F of J, ठीक है। इस लाइन का मीनिंग यही है कि आई लेस देन जे है तो एफ ऑफ वन की मैपिंग एफ ऑफ टू की इक्वल हो सकती है, उससे लेस होगी, और एफ ऑफ टू की मैपिंग एफ ऑफ थ्री की इक्वल हो सकती है, उससे लेस होगी। समझे मेरी बात को? तो इसके अकॉर्डिंग कितना आ गया, ये टेन होगा, ten two twenty plus five thirty five, तो इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, चलो उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या है। The number of rectangle that can be formed, number of rectangle that can be obtained by joining the four of the twelve vertices of a twelve side regular polygon are. Question का मीनिंग क्या है, एक ट्वेल्व साइड का रेगुलर पॉलीगन आपको गिवन है, तो उसके ट्वेल्व वर्टेक्सेज होंगे, उन ट्वेल्व वर्टेक्स में से फोर वर्टेक्स को लेकर आपको रेक्टेंगल का फॉर्मेशन करना है। तो बताओ कितने रेक्टेंगल फॉर्म हो सकते हैं। तो देखो थोड़ा अच्छे समझना, अपन एक हेक्सागन का एग्जांपल लेके समझते हैं, रेगुलर हेक्सागन का, फिर देखना बाद में। रेगुलर हेक्सागन के एग्जांपल से समझो, सिंपल लगेगा अपन को समझना। A one, A two, A three, A four, A five और ए सिक्स। रेक्टेंगल के फॉर्म होने का मीनिंग क्या है कि रेक्टेंगल के जो अपोजिट एंगल है, सॉरी ये जो एंगल है नाइन्टी होने चाहिए, और ये भी एंगल क्या होंगे नाइन्टी। इसका मीनिंग क्या है, ये उसी केस में पॉसिबल होंगे जब इसके बहुत ये जो द, दोनों डायगोनल हैं ये आपके क्या होंगे, जब आप इन चारों सारे पॉइंटों से एक सर्किल पास करोगे ना, मतलब ये सर्किल है आपका, तो आपको रेक्टेंगल फॉर्म करना है तो ऐसे ही बन सकता है जैसे लेट ये आपने पकड़ा इधर से और ये पकड़ा इधर से, तो हाँ ये आपका रेक्टेंगल बन सकता है। ये क्या बन सकता है बोलो, रेक्टेंगल आपका फॉर्म हो सकता है। मेरी बात को समझे? इसका मीनिंग क्या होगा, जैसे लेट टोटल ट्वेल्व सिक्स वर्टेक्सेज हैं, तो आपने क्या किया, ए थ्री को ए सिक्स से ज्वाइन किया। सिंपल सी बात ये होगी आपकी, आपको सिमेट्रिक फॉर्म में वर्टेक्स का सिलेक्शन करना है। क्या करना है बोलो, सिमेट्रिक फॉर्मेट में वर्टेक्स का सिलेक्शन करना है। कैसे करना है देखो, जैसे लेट इधर देखो, एक रेक्टेंगल के फॉर्मेशन के लिए फोर वर्टेक्स चाहिए, तो आप क्या करोगे, ये जो ए फोर, ए फाइव और ए सिक्स है, इसमें से कोई भी दो वर्टेक्स पकड़ो और A one, A two, A three इनमें से भी कोई भी दो वर्टेक्स पकड़ोगे आप। मेरी बात को सुनो, दो क्या फी फिक्स है। आपने क्या किया, A one, A two, A three में से एनी टू वर्टेक्स का सिलेक्शन किया, जैसे लेट ए वन और ए टू आ गया, तो आपने इन थ्री में से टू वर्टेक्स सेलेक्ट किए ए वन ए टू, तो बेटा अगले टू वर्टेक्स आपको उसके अपोजिट वाले लेने फिक्स है। उसी केस में रेक्टेंगल का क्या हो सकता है बोलो, फॉर्मेशन हो सकता है। तो इस तरीके से करना क्वेश्चन को, ठीक है। तो अगर अपन को पता है कि ट्वेल्व साइड का रेगुलर पॉलीगन है अपना, तो टोटल ट्वेल्व वर्टेक्स होंगे, तो ए वन से ए सिक्स इनमें से आप कोई भी दो वर्टेक्स सेलेक्ट करो, जैसे ए वन ए सिक्स लिया तो आप ए वन के अपोजिट और ए सिक्स का अपोजिट वर्टेक्स सेलेक्ट करोगे तो उसी केस में क्या होगा, रेक्टेंगल आपका फॉर्म होगा। एक बार आप रफली ज्योमेट्री बना के देखो, आप पहले सिक्स के लिए लो फिर एट के लिए देख सकते हो। आपको सोचो ना, आपको एंगल 90 लाना तो एंगल 90 कब आ सकता है, जैसे लेट आपने क्या किया, ए वन और ए थ्री को सिलेक्ट किया, तो इस एंगल को 90 लाने का फर्स्ट पहली बात तो क्या होगी, इसके लाइन लोगे पैरेलल, तो वो लाइन पैरेलल जब भी आ सकती है जब ए वन का अपोजिट वर्टेक्स लोगे और ए थ्री का भी अपोजिट वर्टेक्स, उसी केस में ये लाइन पैरेलल होगी और फिर ज्वाइन करोगे तो ये एंगल 90 भी होंगे, तो ऑटोमेटिक इसका फॉर्मेशन हो जाएगा रेक्टेंगल का फॉर्मेशन। ठीक है, तो क्या करना है क्वेश्चन में, टोटल 12 वर्टेक्सेज हैं, 6 अप होंगे 6 डाउन, तो 6 डाउन में से एनी टू वर्टेक्सेज का सिलेक्शन करो 62, एनी टू का सिलेक्शन करने के बाद दो वर्टेक्स और लेने हैं, तो क्या करोगे, दो वर्टेक्स इधर से लोगे, उनका अपोजिट वर्टेक्स लेने का एक ही ऑप्शन है कि उनके दोनों के क्या लो अपोजिट, तो then आपके रेक्टेंगल का फॉर्मेशन होगा। तो 62 की वैल्यू कितनी होती है, 6 5 2 15 आंसर जाएगा इसका। ठीक है, तो then इसके अकॉर्डिंग इसका बेटा थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, चलो तो ऑब्जर्वेशन से करना क्वेश्चन अपन को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपको पैसेज गिवन है, ये PERMUTATION COMBINATION का पैसेज है, इसको पढ़ें आप। N digit numbers are formed using the digits 1 2 3 4। आपको एक एन डिजिट का नंबर फॉर्म करना है डिजिट 1 2 3 4 को यूज करके, each of which begins with 1। Each digit आपको 1 से स्टार्ट करनी है। फिक्स क्वेश्चन में जितनी भी डिजिट का नंबर फॉर्म करोगे, एन डिजिट का नंबर है, each digit which begins with 1, 1 से इसको स्टार्ट करना है, such that no two consecutive digits are same. कोई भी दो डिजिट कॉन्जिटिव सेम नहीं हो सकती, मतलब सारी की सारी डिजिट क्या होंगी, sorry consecutive digits are different, consecutive digit आपकी क्या होंगी, डिफरेंट होंगी। चलो उसके बाद ये तो एक क्वेश्चन की नॉर्मल लैंग्वेज है कि कोई भी जो नंबर फॉर्म करोगे उसमें 1 2 3 4 को यूज करना है, फर्स्ट डिजिट 1 होगी और any two digits are non consecutive, कोई भी दो डिजिट कॉन्जिटिव हो नहीं सकती, सेम नहीं हो सकती कॉन्जिटिव। 1 आ गया तो फिर 2 आ सकता है, फिर 2 के बाद अगेन 1 आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। चलो अब इसमें क्या बोला गया कि if A N be the such n digit number, A N in n digit में से कुछ नंबर्स हैं विच एंड्स विद 1, जो 1 से एंड होते हैं। मतलब ए एन का मीनिंग क्या है, इस स्टार्टिंग की लाइन को तो फॉलो करना है कि ए एन जो एन डिजिट के नंबर्स हैं वो स्टार्टिंग भी डिजिट 1 से होंगे, कॉन्जिटिव डिजिट आपकी डिफरेंट होंगी और एंडिंग विद 1, और उनकी लास्ट प्लेस भी 1 होगी, लास्ट डिजिट भी आपको 1 फिल करनी। ये तो बोला गया है ए एन का meaning. While B N be the ones which ends in a fixed number rather than 1, मतलब बी एन का मीनिंग क्या है, इनमें से आपकी जो डिजिट्स हैं उनकी जो लास्ट डिजिट है, जो नंबर्स है, वीएन का मतलब क्या है, जो बीएन का मीनिंग है कि जो नंबर्स है आपके उनकी जो लास्ट डिजिट है उसको वन के अलावा किसी और से फिल करना है। वन के अलावा इसका मतलब उसको ओनली वन टू थ्री फोर से फिल कर सकते हो, ठीक है। मतलब बीएन जब डिजिट्स फॉर्म करोगे, सॉरी बीएन जब नंबर्स फॉर्म करोगे तो उसकी लास्ट डिजिट को वन नहीं लेना है और फर्स्ट डिजिट तो दोनों केसेज में वन लेनी है। ए एन बी एन में फर्स्ट डिजिट वन होगी, ए एन में लास्ट डिजिट वन लेनी है, बी एन में लास्ट डिजिट को वन नहीं लेना है और कॉन्जिक्यूटिव डिजिट आपकी सेम नहीं हो सकती। इन बातों का ध्यान देना है। तो अपन से क्या पूछा गया है, the value of A seven equal to, देखते हैं, और which of the following is correct आपको देखना है। ए ए टेन की वैल्यू ए सेवन और ए एट को थ्री और टू से मल्टीप्लाई का सम होगा क्या, बी टेन की वैल्यू देखनी है, मतलब आपको एक रिकरेंस इक्वेशन की बात करनी है, मतलब सिमेट्रिसिटी से आंसर दे सकते हैं। तो चलो एक बार ट्राई करते हैं क्वेश्चन को करने की। तो क्वेश्चन समझ में आ गया सबको? तो देखो कैसे करना है, मेरी तरफ देखो। और ऐसा क्वेश्चन IIT-JEE में एक बार आ चुका है शायद दो हज़ार ग्यारह या बारह में, सेम क्वेश्चन इसी फॉर्मेट पे। तो देखो सबसे पहले बात करते हैं ए वन की। ए वन का मीनिंग, सॉरी ए वन की तो बात ही मत करो, मिनिमम एन को टू लेना है। ए टू का मीनिंग क्या होगा, आपका टू डिजिट का नंबर है जिसकी फर्स्ट डिजिट भी वन लेनी पड़ेगी और सेकंड डिजिट भी वन। क्वेश्चन में ए एन का मीनिंग यही है, फर्स्ट डिजिट स्टार्टिंग डिजिट भी वन होगी और एंडिंग डिजिट भी आपकी वन होगी। तो ए टू की वैल्यू तो ओनली वन आने वाली है क्योंकि दोनों तरफ वन फिल करोगे तो ए टू तो मेरा वन आ गया। चलो हटाओ, इसका आंसर सिमेट्री से आने वाला है। अब बात करते हैं अपन ए थ्री की। ए थ्री का मतलब है थ्री डिजिट का नंबर फॉर्म करोगे। तो देखो ब्लैक बोर्ड पे सभी, इसमें भी क्या करना है, फर्स्ट डिजिट इज वन और लास्ट डिजिट इज वन। तो इसको फिल करने के ऑप्शन है मेरे पास दो तीन चार, दो से फिल कर सकते हो, तीन से और चार से। तो फिल करने के थ्री ऑप्शन है ना, तो इसके थ्री आंसर होंगे, मतलब ए थ्री की वैल्यू आपकी थ्री होगी। यस सर। अगला देखो ए फोर का क्या करना है, अपन ए सेवन तक कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं, वो सिंपल क्वेश्चन है। इधर बना गया, इधर बना गया, अब थोड़ा उसका केयरफुली देखना। ए फोर का आंसर कैसे लिखना है, सिंपल सी बात है, ये वन और ये वन है तो ना तो इधर बना सकता ना इधर बना सकता, क्योंकि इन दोनों में वन आ गया तो कॉन्जिक्यूटिव डिजिट आपकी वन हो जाएंगी। तो ए फोर तो काफी सिंपल है। तो सिंपल सी बात क्या है, इसको फिल करने के तीन ऑप्शन है ना, दो तीन चार में से कुछ ही फिल कर दो। इसको फिल करने के थ्री ऑप्शन है तो बेटा फिर इसको फिल करने के दो ही ऑप्शन है। जैसे लेट गलती से इधर टू आ गया तो फिर इधर टू नहीं आ सकता, इधर थ्री और फोर आ सकता है। तो टोटल आंसर कितना है, सिक्स। तो ए फोर आपका आ गया सिक्स, सिंपल। अब एक बार ए फाइव वो लिख लो, उसके बाद कुछ करना ही नहीं है मेरे को। ए फाइव में क्या करोगे, देखो इधर लिख देते हैं अपन, ए फाइव में आपको फाइव डिजिट के नंबर्स को फॉर्म करना है। तो देखो इधर वन लेना है, इधर वन लेना है। इसमें दो केसेज होंगे। कैसे दो केस होंगे? ये प्लेस और ये प्लेस, इधर तो वन आ नहीं सकता ना, बट इस वाली पोजीशन पे वन आ सकता है। तो इसमें दो केस बनाओ कि एक बार तो जो मिडिल पोजीशन है ना इस पे वन फिक्स कर दो, और एक बार इस पे वन मत लो। भाई इन दोनों पे तो वन लेना ही नहीं है अपन को। तो ये जो पोजीशन है आपकी इस पे वन ले सकते हैं और नहीं भी, तो दोनों केस सेपरेट सोल्व करोगे तो कभी गलती नहीं हो सकती। तो देखो क्या करना है, कैसे करोगे। देखो इसको फिल करने के मेरे पास जैसे लेट मैंने क्या किया, इधर वन फिक्स कर दिया। चलो पहले वन की बात करो कि इधर भी वन है, तो इसको फिल करने के थ्री ऑप्शन, दो तीन चार, और इसको भी फिल करने के थ्री ऑप्शन, क्योंकि जैसे दो आ गया तो इधर भी दो आ सकता ना, क्योंकि बीच में वन आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और सेकेंड केस क्या होगा इसका, देखो इधर वन इधर वन। अब अगला केस है कि तीनों में वन नहीं फिल करना है, तो इसको फिल करने के मेरे तीन ऑप्शन है। थ्री ऑप्शन का मतलब टू थ्री फोर आ गया, तो चलो इसमें से कोई भी नंबर आ गया, माना गलती से टू आ गया, तो फिर इधर टू नहीं आ सकता, तो उसको फिल करने के दो ऑप्शन। अब दो नहीं आ सकता तो माना इधर वन आ, सॉरी फोर आ गया, तो इधर फोर आ गया तो इधर फोर नहीं आ सकता, तो इसको भी फिल करने के अपने पास टू ऑप्शन होंगे। तो चार ट्वेल्व, ये ट्वेल्व आ गया, ये नाइन आ गया, तो इसका मतलब ए फाइव का आंसर कितना आ गया, ट्वेंटी, बारह नौ इक्कीस, ठीक है ना। ऐसे ही आपको ए सिक्स और ए सेवन की बात कर सकते हो, कोई बड़ा इशू नहीं है इसमें। जैसे मैंने इसमें दो केस बने, ए सिक्स में शायद थ्री केस अराइज करने पड़ेंगे। चलो एक बार अपन समझने की ट्राई करते हैं क्वेश्चन को। ए फाइव हो गया ना अपना, देखो ए सिक्स में क्या करोगे, सिक्स डिजिट का नंबर फॉर्म करोगे, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, ये सिक्स डिजिट का नंबर है। तो देखो क्या करना है, इधर वन फिल कर देते हैं, इधर भी वन फिल कर देते हैं। इधर ये कार्यक्रम करने के बाद कौन कौन से पॉसिबल कॉम्बिनेशन हो सकते हैं वो देखो। इस पे वन आ नहीं सकता, इस पे भी वन नहीं आ सकता, ठीक है। उसके बाद इसमें थोड़े तीन केस बनाओगे आराम आराम से। तो इसको फिल करने का, जैसे इसमें क्या किया मैंने, दो चीजें हो सकती हैं, फर्स्ट और लास्ट में वन है, इन दोनों पे वन लेना नहीं है मेरे को। अब ये जो दो पोजीशन है ना, इसमें तीन पॉसिबिलिटी हो सकती है, वो तीनों बता देता हूं मैं आपको। इधर वन लो, इधर वन ले नहीं सकते तो इस पे भी क्रॉस मान लो, या फिर इस पे क्रॉस तो इस पे वन ले सकते हैं, यस, या फिर दोनों पे वन मतलब आप, तीन पॉसिबिलिटी हो सकती है। ये लो, तो देखो कैसे आंसर फिल करना है। इसका मीनिंग क्या होगा, इसको फिल करने के मेरे पास थ्री ऑप्शन इनटू, इधर तो बना के हटाओ, इधर थ्री ऑप्शन है तो अगेन थ्री, क्योंकि इधर बना गया ना तो इधर कोई भी नंबर आ सकता है, तो थ्री ऑप्शन इनटू, इधर थ्री ऑप्शन है तो फिर इधर टू ऑप्शन होंगे, क्योंकि ये दोनों क्रॉस सेम है ना, इधर भी टू थ्री फोर से फिल करना है, इधर भी टू थ्री से, तो ये आ गया इसके अकॉर्डिंग, तो थ्री थ्री नाइन और टू एटीन आंसर आ गया। उसके बाद इसकी बात करोगे, इसके अकॉर्डिंग वही थ्री, इसको फिल करने के थ्री ऑप्शन, इसको फिल करने के टू ऑप्शन, क्योंकि इधर जो नंबर आ गया उसको इधर फिल नहीं करना है, तो टू ऑप्शन इन टू, इधर तो बना गया, तो इसका मतलब इधर अगेन फिल करने के थ्री ऑप्शन, तो इन दोनों का तो सेम आंसर है ना, तो नौ अठारह दूना छत्तीस, और अगेन देखो ये तो सिंपल, इसको फिल करने के three option cross cross cross, तो इनके फिल करने के ओनली टू टू ऑप्शन है, तो कितना आंसर आ गया, आठ चौबीस प्लस अठारह दूना छत्तीस, सिक्सटी आंसर आ गया। इसका मतलब ए सिक्स आपका कितना आ गया बोलो, सिक्सटी आंसर आ गया। ऐसी अपन ए सेवन की बात कर सकते हैं। और मेरे पास दूसरा मेथड है इसको समझाने का, कौन सा है देखो सभी, इसे तो कर ही सकते हो आप, एक मिनट देखो अपना जो क्वेश्चन है उसके अकॉर्डिंग करोगे तो जल्दी आंसर जाएगा अपना। देखो जरा सुनो, वैसे इस क्वेश्चन में अगर सेवेंथ क्वेश्चन पहले दे रखा हो तो आप जल्दी समझ सकते हो। देखो इसमें अपन एक बार फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन को लेते हैं, क्योंकि फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन में ओनली किसका रोल है, A one A two A three का। तो जैसे मेरी बात सुनो केयरफुली देखना, जैसे अगर अपन इस फर्स्ट ऑप्शन को पकड़ते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन का मतलब क्या है, ए टेन की वैल्यू सेवन और एट की इक्विवेलेंट है, मतलब जो भी कोफिशिएंट है वो। और इसका मतलब क्या है, ए इलेवन की value three A nine plus two A ten की इक्विवेलेंट है। तो इसमें ऐसे करो, इलेवन को अगर मैंने एन माना तो ए एन इक्वल टू क्या आ गया, ये ग्यारह है तो उससे ये नाइन है ना, नाइन को दो कम, तो थ्री इंटू ए एन। अरे एक रिकरेंस इक्वेशन का फॉर्मेशन किया मैंने, क्योंकि करने को तो अभी भी कर सकते हो। देखो ना, जैसे लेट ए फाइव कहां चला गया, ए फाइव की वैल्यू क्या है, उसके प्रीवियस टू को थ्री और टू से मल्टीप्लाई करना है। प्रीवियस का मतलब ए फोर को तो करना है थ्री, सॉरी ए फोर को करना है टू से, इसको करना है थ्री से, तो ए फोर की वैल्यू आपकी सिक्स है, तो सिक्स को तो करना है टू से, तो ट्वेल्व आ गया। और एट थ्री थ्री है तो थ्री को करना है थ्री से, तो नाइन आ गया। और ट्वेल्व वन कितना आ गया, ट्वेंटी वन, इसका मतलब फिक्स है, इसका आंसर ये ऑप्शन होगा। समझे मेरी बात को, ए इलेवन की वैल्यू तो लिख सकते हैं A N equal to three A N minus two plus two A N minus K one. Yes sir. अब इतना लिखने के बाद सीधी सीधी बात है, आपको ए सेवन की बात की गई है, तो ए सेवन का मतलब थ्री sorry A seven equal to three A five plus two A six. तो आपने अभी तो ठीक है ए सिक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर दी, उसको पुट कर देना, आंसर जाएगा आपका। तो ए सेवन एन को सेवन लेने पे क्या आ गया, A seven equal to three into A five, A five कितना है अपना, बोलो बोलो ट्वेंटी वन, ये लो, plus A twice of A six, A six sixty है तो कितना आ गया वन ट्वेंटी, तो कितना आ गया one twenty plus sixty three, one eighty three, इसका आंसर आ गया सेकंड ऑप्शन, ठीक है। और मैं तो बोल रहा हूं ए सिक्स की भी जरूरत नहीं है, आप तो केवल ए फाइव आ गया अपने पास, तो एन को फाइव ले लो ना, तो ए फाइव इक्वल टू आ गया three A three plus two A four, तो ये आपका वंस अगेन कितना जाएगा ट्वेंटी वन, ठीक है। तो देखो अगर आप पहले सेवेंथ पार्ट को जल्दी वेरीफाई करोगे तो सिक्स को करना बहुत सिंपल हो जाएगा आपका। तो इसके अकॉर्डिंग इसका तो सेकंड ऑप्शन होगा, इसका थर्ड ऑप्शन होगा। अब बोलोगे सर बी एन की तो बात ही नहीं की आपने, तो बी एन में भी ऐसे ही करना आपको। बी एन में किस बात का ध्यान देना है अपन को, फर्स्ट प्लेस पे, उसमें भी आप ये करना, बी टू लिखना पहले, बी थ्री बी फोर, तो आप सबको समझ में आ जाएगा। ये लिखने के बाद आपको वंस अगेन ऑप्शन ये देख लेना, तो जैसे लेट देखो बी टेन, भाई फर्स्ट ऑप्शन तो रॉन्ग हो गया, थर्ड मेरा करेक्ट आ गया, इन दोनों ऑप्शन को ऐसे देखना, एक बार बी टू लिखना, बी थ्री बी फोर, बस B five, B two B three B four लिख के छोड़ देना। बी टू का मतलब दो डिजिट का नंबर है, फर्स्ट प्लेस पे वन आना चाहिए, सेकंड पे वन नहीं आ सकता, तो उसको फिल करने के तीन ऑप्शन है, तो बी वन मेरा, बी टू मेरा थ्री आ जाएगा। बी थ्री का मतलब थ्री डिजिट का नंबर है, फर्स्ट प्लेस पे वन लेना है, लास्ट प्लेस पे वन नहीं लेना है, तो उसको फिल करने के तीन ऑप्शन है, और बीच में वन नहीं आ सकता क्योंकि इधर बना रहा है, तो उसके दो ऑप्शन है, तो बी थ्री आपका सिक्स आ जाएगा। तो B two B three B four लिखने के बाद देखो बी टेन का मीनिंग क्या बोला गया है, two A nine plus B nine, मतलब आप लिख सकते हो बी एन इक्वल टू कितना, two A N minus one plus B N minus one. तो जैसे देख लेना आप, जैसे आपने एन को थ्री पुट किया तो बी थ्री कितना आ गया, two A two plus B two, तो ए टू और बी टू की वैल्यू पुट करने पे अगर वो बी थ्री की इक्वल आ गया तो ऑप्शन करेक्ट हो सकता है। तो बट इसमें सेकंड और फोर्थ ऑप्शन आपके इनकरेक्ट है, ठीक है। अभी इसका करेक्ट ऑप्शन थर्ड ही होगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना, अच्छा क्वेश्चन है। चलो उसके बाद अगला क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है। नेक्स्ट पैसेज क्या है, पैसेज टू, इसमें एक PROBABILITY का पैसेज गिवन है, इसको थोड़ा ढंग से समझे कि क्वेश्चन क्या ना क्या चाहता है। In a tennis match being played by two equally strong players A and B, एक टेबल टेनिस मैच है, दो स्ट्रांगली प्लेयर्स, इक्वली स्ट्रांगली का मतलब दोनों की खेलने की जो PROBABILITY वो सेम है, स्ट्रांगली का मतलब ये मानना है इसमें, ठीक है। टू इक्वली स्ट्रांगली मतलब दोनों की PROBABILITY सेम है सब कुछ करने की। PROBABILITY A, sorry strongly players A and B, the probability of the server winning his service game is two by three. इसका मीनिंग क्या है, जैसे लेट ए ने सर्विस स्टार्ट की, तो ए अगर सर्विस स्टार्ट करता है The probability of the server beginning his service game is two by three. जिसने सर्विस स्टार्ट की उसके सर्विस करने की प्रोबेबिलिटी टू बाई थ्री है, and the probability of his losing the server game is one by three. इसका मीनिंग क्या है, जैसे लेट ए ने सर्विस स्टार्ट की तो जिसने सर्विस स्टार्ट की तो उसके गेम जीतने की प्रोबेबिलिटी टू बाई थ्री है, और अगर वो सर्विस स्टार्ट करता है तो उसके हारने की प्रोबेबिलिटी वन बाई थ्री है। अगर वो जीत गया, उसने सर्विस स्टार्ट की, सर्विस करने के बाद अगर वो गेम को जीत जाता है तो उसकी प्रोबेबिलिटी टू बाई थ्री है, and the probability of his losing his service game, अगर वो सर्विस करता है तो उसके लॉस होने की प्रोबेबिलिटी वन बाई थ्री। जैसे ए ने सर्विस स्टार्ट की और ए जीत गया, मतलब उसकी जीतने की प्रोबेबिलिटी टू बाई थ्री है। ए ने सर्विस स्टार्ट की और वो माना लॉस हो गया, हार गया उस गेम को, तो उसकी प्रोबेबिलिटी वन बाई थ्री है। और यही कंडीशन बी के लिए लेनी है, क्योंकि दोनों क्या है, स्ट्रांगली टेबल टेनिस प्लेयर हैं, दोनों के लिए सेम है, ए और बी के लिए। ए के ए अगर सर्विस स्टार्ट करता है तो जीतने की प्रोबेबिलिटी टू बाई थ्री है, ए अगर सर्विस स्टार्ट करता है तो उसके लॉस करने की प्रोबेबिलिटी का मतलब हारने की प्रोबेबिलिटी वन बाई थ्री है, और सेम सिचुएशन आपकी बी के लिए भी होगी। ठीक है, चलो, as per the rules of the law tennis the one, मतलब क्वेश्चन पैसेज में बोला गया है कि वो टेनिस का जो गेम है उसका लॉ क्या है। One whose win at least six game with at least two games more than his opponent wins the set. इसका मीनिंग क्या, दोबारा सुनो, as per the rules of law tennis the one who wins at least six game with at least two games more than his opponent wins the set. इसका मीनिंग ये बोला गया है, जैसे लेट ए को वो टेनिस का गेम जीतना है, इसका मतलब उसको एटलीस्ट सिक्स गेम को जीतना मस्ट है। एटलीस्ट वो सिक्स गेम जीता है, वो सिक्स गेम जीता है, then ए और बी के बिटवीन गेम का डिफरेंस कम से कम टू आना चाहिए। जैसे लेट ए ने सिक्स गेम जीते हैं ना, तो बी मैक्सिमम फोर गेम ही जीत सकता है। बात समझे, दो गेम, दो गेम का डिफरेंस तो आना ही चाहिए। जैसे ए ने छह गेम जीते हैं तो बी मैक्सिमम चार गेम जीत सकता है, ए ने सात गेम जीते हैं तो बी मैक्सिमम पांच गेम जीत सकता है। ये इसका मीनिंग है। With at least two games more than his opponent wins, जो अपोजिट वाला पर्सन जितने गेम जीता है उससे दो गेम उसको ज्यादा जीतने हैं, इसका मतलब दो का डिफरेंस आना चाहिए। ए ने छह गेम जीते हैं तो बी चार जीत सकता है मैक्सिमम, ए ने सेवन जीते हैं तो बी मैक्सिमम फाइव गेम जीत सकता है। उसी केस में जो पहले छह गेम जीत जाएगा उसी को क्या बोला जाएगा, विनर माना जाएगा इसके अंदर। ठीक है, चलो, they they service alternatively for each game. हाँ, वो ईच गेम में सर्विस ऑल्टरनेटिवली करते हैं। जैसे मैंने, हाँ इसमें एक बात और बोली गई है, A has won the toss and his elected to service, मतलब ए ने टॉस जीता और उसी ने सर्विस स्टार्ट की। इसमें बोला गया क्वेश्चन ऑलरेडी, ए ने सर्विस स्टार्ट की है, A has won the toss and his elected to the service. दोबारा सुनो क्वेश्चन क्या है, दोनों स्ट्रांगली टेबल टेनिस प्लेयर हैं।
एक जो सर्विस करता है उसकी जीतने की प्रोबेबिलिटी टू बाई थ्री है और हारने की प्रोबेबिलिटी वन बाई थ्री है। उसके बाद टेनिस के रूल के अकॉर्डिंग क्या बोला गया है कि जो पहले छह गेम जीत जाएगा उसको जीता हुआ माना जाएगा, बट वो अपोजिट पर्सन से, उसके सामने वाले पर्सन से एटलीस्ट टू गेम ज्यादा विनर होना चाहिए। मतलब उनमें जो गेम को विन करता है, वॉन करता है, जीतता है, उसके जो विन करने की जो नंबर ऑफ विन्स जो गेम्स हैं वो आपके उससे टू ग्रेटर होने चाहिए, एटलीस्ट टू बोला गया है। और उसके बाद ऑल्टरनेटिवली उनको सर्विस करनी, जैसे ए ने स्टार्ट किया, इसमें क्वेश्चन में ऑलरेडी मेंशन है ए से सर्विस स्टार्ट की जाएगी, मतलब पहले ए गेम खेलेगा, ए ने सर्विस स्टार्ट की, अब ए जीते हारे अगली सर्विस बी करेगा, फिर ए, फिर B up to so on, A B A B A B up to so on. ये इस क्वेश्चन का पैसेज का मीनिंग बोला गया। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया, दो क्वेश्चन है वन बाई वन देखो। The probability of A winning the first set at six comma zero, six dash zero, इसका मतलब क्या है, उन्होंने टोटल सिक्स गेम खेले हैं, तो इसका मतलब क्या होगा, ए के जीतने की प्रोबेबिलिटी बतानी है फर्स्ट सेट एट सिक्स जीरो। अगर टोटल सिक्स गेम खेले जाते हैं तो ए के जीतने की प्रोबेबिलिटी बताओ। तो जब क्वेश्चन ने ऑलरेडी बोल दिया कि विनिंग प्लेयर कौन माना जाएगा जब वो एटलीस्ट छह गेम जीता है, इसका मतलब जब सिक्स जीरो गेम खेले जाते हैं, सिक्स जीरो का मतलब जब टोटली सिक्स गेम खेले गए हैं, इसका मीनिंग ए को सारे के सारे गेम जीतना मस्ट है, उसी केस में उसको विनर माना जाएगा। यस सर। और अगले में क्या बोला गया है, probability of B winning the first set at six one, इस बार बी को जीतने की प्रोबेबिलिटी बतानी है जब टोटल गेम कितने होते हैं, सिक्स वन का मतलब सेवन गेम, सेवन गेम खेले गए हैं, सेवन गेम खेले गए हैं और विनर बी आना चाहिए, इसका मतलब बी को छह गेम जीतने, बोला गया ना क्वेश्चन में सिक्स वन, तो बी को तो छह गेम जीतने हैं, इसका मतलब एक गेम आपका ए जीतेगा, एक गेम आपका कौन जीतेगा बोलो, ए जीतेगा। इसमें किस बात का ध्यान देना वो भी वन बाई वन बात करेंगे अपन, ठीक है। तो चलो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की, फिर नाइन की। तो चलो देखते हैं, पर्सन कोई भी हो, पी विनर, जो भी जीतता है उसके जीतने की प्रोबेबिलिटी टू बाई थ्री है, अगर वो लॉस होता है, हारता है, उसकी प्रोबेबिलिटी वन बाई थ्री। बस इस बात का ध्यान रखें। क्वेश्चन एट में क्या करना है देखो, टोटल सिक्स जीरो गेम है और ए आपका विनर आना चाहिए, तो छह गेम होने टोटल। तो देखो कैसे होंगे, पहले ए सर्विस करेगा, फिर बी को सर्विस करनी है, फिर अगेन ए को, अगेन बी को, अगेन ए को और अगेन, ये टोटल सिक्स गेम ऐसे होंगे वन बाई वन। अब सारे के सारे गेम कौन जीतना चाहिए, ए जीतना चाहिए। देखो कैसे जीतेगा, और सर्विस स्टार्ट भी ऐसे होगी। तो देखो ए ने सर्विस की, जिताना हमेशा एक हुई है। ए ने सर्विस की और वो सर्विस को जीत गया, मतलब उस गेम को जीत गया, जीतने की प्रोबेबिलिटी टू बाई थ्री। बी ने सर्विस की तो अब बी को लॉस करना है गेम को, इसका मतलब बी के लॉस करने की सर्विस तो बी ने स्टार्ट की है, बट उसके गेम को लॉस करने की प्रोबेबिलिटी क्या लिखोगे, one by three. Yes sir. फिर अगेन ए ने स्टार्ट की, इसको दोबारा जीताना है, अगेन इसको हराना है, अगेन इसको जिताना है, अगेन इसको हराना, खत्म। तो क्या आंसर आ गया बोलो, एट अपॉन थ्री की पावर सेवन। ये तो ऐसे करना सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। अगले पार्ट में इंटरेस्ट आएगा आपको। देखो अगले में क्या करना है, टोटल सेवन गेम है, तो सेवन गेम है तो ऐसे बनेगा ना, A B A B A B A. तो देखो लिखते हैं अपन एक बार, A B A B A B A. अब एक बात सुनना, पहली बात तो टोटल सेवन गेम में, सेवन गेम में उसको फिनिश करना है कंप्लीट गेम को, इसका मीनिंग क्या है, और जीतना भी चाहिए। तो सेवन गेम के अंदर बी आपका सिक्सवा विनर होना चाहिए, मतलब बी सिक्स गेम जीत जाना चाहिए। इसका मतलब फिक्स है कि जो सेवेंथ गेम है ना उसमें तो बी को जीतना मस्ट है। अगर बी स्टार्टिंग में ही छह गेम जीत गया तो फिर सातवां गेम क्यों खेला जाएगा? जब सिक्स वन बोला गया कि सिक्स गेम तो बी को जीतने, एक गेम ए को जीतना है, तो जब स्टार्टिंग के छह के छह गेम अगर बी जीत गया तो फिर बताओ सेवेंथ गेम की बात कैसे करोगे? इसका मतलब फिक्स हो गया कि जो सेवेंथ गेम है वो बी को जीतना है। तो सेवेंथ गेम बी कब जीत सकता है? जब ए आपका सर्विस करे लेकिन वो सर्विस गेम को हार जाए, तो ये तो वन बाई थ्री आएगा हमेशा। इसमें बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है, थोड़ा समझने की ट्राई करना, ठीक है। क्या करना है देखो, ये टोटल सिक्स गेम खेले जाएंगे स्टार्टिंग के, तो वन से सिक्स गेम है, इनमें से आपको क्या करना है, जो लास्ट पोजीशन है सेवन, इस पे बी जीत चुका है, इसका मतलब बी को पांच गेम और जीतने हैं, बी को पांच गेम और जीतने हैं। तो देखो वो कैसे कैसे जीत सकता है। जैसे लेट थोड़ा समझने की ट्राई करो, मैंने क्या किया, ए ने सर्विस स्टार्ट की और गलती से माना ए जीत गया। ए अगर जीत गया तो देखो होगा क्या, अब बाकी के पांचों के पांचों गेम बी को जीतना मस्ट है। तो देखो वो कब जीत सकता है, जब ये भी टू बाई थ्री हो, बी जीत गया टू बाई थ्री, ए हार गया one by three, B again जीत जाए दो बाई थ्री, ए लॉस कर जाए वन बाई थ्री और बी अगेन जीत जाए two by three. Yes sir, इसका मतलब क्या, B A B A B A, ये सारे के सारे गेम पे बी जीता गया है और लास्ट में भी बी को जीता गया है, ये हो सकता है। बट इसमें देखो करना क्या है, ए को आपने फर्स्ट गेम हराया, सीधी सीधी बात है, ए टोटल तीन गेम खेलता है छह में से, तो इन तीन में से दो गेम पे तो लॉस करना चाहिए, एक पे जीतना चाहिए। उसी केस में ए को केवल एक गेम जिताना है तो कभी भी जीत सकता है ना। जैसे लेट इधर वो सर्विस गेम हार जाए, इधर जीत जाए तो दो बटे तीन इधर आ जाएगा, इधर दोबारा एक बटे तीन। इसका मतलब क्या होगा, ये जो थ्री प्लेसेज है ए की, इनमें से एनी वन प्लेस पे टू बाई थ्री आना चाहिए, बाकी दो प्लेस पे वन बाई थ्री आना चाहिए। मतलब इन थ्री प्लेसेज में से एनी टू प्लेसेज पे वो सर्विस गेम को लॉस करना चाहिए, या ऐसे बोल सकते हो एनी थ्री प्लेसेज में से वन प्लेसेज पे सर्विस गेम को जीतना चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग इसका आंसर ये आएगा बेटा थ्री सी टू, कि एक ही जो थ्री पोजीशन है इनमें से दो पोजीशन आप सेलेक्ट करो और उन दोनों पे सर्विस गेम को लॉस करना चाहिए वो, ठीक है। और बाकी तो सब कुछ सेम है ना, इनको मल्टीप्लाई कर दो, probability लिखनी है ना, तो कितना आ गया दो चार आठ सोलह, ये आ गया सिक्सटीन अपॉन थ्री की power seven, three C two की वैल्यू थ्री होगी तो एक थ्री कैंसिल हो गया, आ गया सिक्सटीन अपॉन थ्री की पावर सिक्स। एक पॉसिबल कॉम्बिनेशन तो होगा। अभी आंसर नहीं है कंप्लीट, ये इसका फर्स्ट केस है, ठीक है। अब देखो सेकंड केस क्या हो सकता है, वही सेम, ये तो वन बाई थ्री फिल करना ही करना है मेरे को, ये तो क्या करना वन बाई थ्री। अगली बार क्या करो, देखो जैसे लेट, एक बात बताओ, इस बार आपने क्या किया इस फर्स्ट केस में, ए को तो तीनों गेम आपने, सॉरी बी ने तीनों गेम जीते हैं, स्टार्टिंग की बोल रहा है। इस बी को आपको भी पता है सिक्स में से पांच गेम पे बी जीतना चाहिए, तो बी जीते तो ऐसा थोड़ी बी को हमेशा जीतना है। ए माना चारों गेम हार गया और बी, बी के पास तीन गेम है, सॉरी ए इन छह गेम की बात करो, लास्ट की बात छोड़ो, ये सिक्स गेम में से ए तीनों गेम लॉस कर जाए, इसका मतलब इस बार बी इन तीनों में से एक गेम को लॉस करना चाहिए, क्योंकि ए तीनों गेम को लॉस करेगा इसका मतलब बी तीन बार जीत चुका है। तो अब बी जब तीन गेमों पे प्ले करेगा या सर्विस करेगा तो उसमें से एक सर्विस वो आना चाहिए, तो उल्टा भी तो हो सकता है ना, जैसे लेट ए को तो हमेशा हारना ही हारना है, ए को तो अपन को इस बार सर्विस को लॉस कराना है, तो इधर वन बाई थ्री आ गया, ए का ये भी वन बाई थ्री आ गया और इधर भी कितना आ गया वन बाई थ्री। अब जो बी के तीन गेम है इनमें से किन्हीं दो गेम पे वो सर्विस को जीत जाए और एक पे सर्विस को हार जाए, फिर भी क्या हुआ, फाइव पोजीशन पे अगेन बी जीत चुका है, फर्स्ट थर्ड फिफ्थ और इन तीनों में से कोई भी दो सकती थी। जैसे लेट मैंने क्या किया, बी पे बी ने सर्विस की और वो जीत जाए दो बाई थ्री, उसने इधर भी सर्विस की वो जीत जाए टू बाई थ्री, और इधर सर्विस में माना वो हार गया। तो अभी भी तो ये हुआ ना, ये तीनों जो ब्रैकेट है one by three one by three की, ये क्या है, ए सर्विस को लॉस करे, इसका मतलब बी विनर बन गया, और इधर भी बी विनर है, इधर भी बी आपका विनर है, तो देखो फाइव गेम पे बी विनर आ गया और एक पे लॉस आ गया और लास्ट पे तो जिता दिया उसको, तो, तो अगेन सिक्स आ गया ना। इसमें भी वही कार्यक्रम है। देखो ये जो बी के पार्ट है, बी वाले, वही सेम कि बी आपका वंस अगेन एक पोजीशन पे लॉस करना चाहिए गेम को, तो वही थ्री सी वन लिखो या तीन में से दो पे जीतना चाहिए, बात सेम ही है। तो अगेन थ्री सी टू, और इस बार क्या आएगा, ऊपर कितना आएगा मल्टीप्लाई में, दो और दो चार बटे Three by seven, yes sir. और थ्री सी टू की वैल्यू थ्री होगी, थ्री सी थ्री चला गया तो कितना आ गया फोर अपॉन थ्री की पावर सिक्स। इन दोनों को ऐड करोगे तो एलसीएम तो आ गया थ्री की पावर सिक्स और ऊपर आ गया सोलह प्लस चार ट्वेंटी अपॉन थ्री की पावर सिक्स। तो इसका आंसर क्या होगा, ट्वेंटी अपॉन थ्री की पावर सिक्स। इस तरीके से क्वेश्चन को सोल्व करना एक अच्छा क्वेश्चन था ये भी। चलो एक बार अपन इसके ऑप्शंस देख लेते हैं, ऑप्शंस क्या होंगे। हाँ, फर्स्ट का आंसर तो क्या था, टू की पावर थ्री अपॉन टू की पावर थ्री अपॉन थ्री की पावर सिक्स। तो इसका तो आंसर, ये सॉरी थ्री की पावर सिक्स था, तो इसके अकॉर्डिंग इसका तो आंसर क्या आ गया बताओ, इसका तो आंसर आ गया थर्ड ऑप्शन। और उसके बाद इसका आंसर है ट्वेंटी अपॉन थ्री की पावर सिक्स, तो इसका ऑप्शन आ जाएगा सेकंड, ठीक है। इसका थर्ड ऑप्शन है, इसका सेकंड ऑप्शन है, ठीक। उसके बाद एक पैसेज और है, देखो बनो भाई, ये कॉम्प्लेक्स नंबर का पैसेज है, देखो पढ़ते हैं इसको अपन। A B C be three set of complex number defined below. Set A का मीनिंग क्या है, ये इस कॉम्प्लेक्स इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। बी का मीनिंग दिस पार्ट है और सी का मीनिंग दिस पार्ट है। तो देखो अपन से क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए। Number of points having integral coordinates in the region A intersection B intersection C, मतलब आप ए बी सी जो तीनों रीजन है इनको डिनोट करोगे तो उनका जो कॉमन पार्ट है उसमें कॉमन पार्ट में टोटल कितने कोऑर्डिनेट्स हैं जिनके एक्स वाई दोनों कोऑर्डिनेट क्या हो, इंटीजर हो, ये देखना है कॉमन पार्ट में। और अगले में क्या बोला गया है कि the real part of the complex number in the region A intersection B intersection C having maximum amplitude may be, मतलब अगेन जो कॉमन पार्ट है उस कॉमन पार्ट में एक ऐसा कॉम्प्लेक्स नंबर बताओ जिसका मैग्नीट्यूड सॉरी जिसका आर्ग्यूमेंट सबसे ग्रेटर हो, उसका रियल पार्ट आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो देखो करते हैं स्टार्ट क्वेश्चन को। तो सबसे पहले काम करो इन तीनों से इनका वो देखो कि किस कॉम्प्लेक्स सॉरी ये तीनों किस कर्व को रिप्रेजेंट करते हैं। तो देखो इसका मीनिंग क्या है, जैसे जेड को अगर x प्लस आयोटा वाई लेते हो आप, इसकी बात करते हैं पहले, तो क्या लिखोगे इसको, under of x plus one का whole square plus y square is less than equal to two plus real part of z x. Squaring करके जब सिंप्लीफाई करोगे तो देखो इधर क्या आएगा, चार लिख देते कोई बात नहीं, four plus x square plus four x, और इधर आ गया रे स्क्वायर ओपन कर दो, x square plus y square plus one plus two x. तो देखो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो देन इससे क्या आ गया relation, y square is less than equal to two x plus three. तो ये क्या है, ये एक पैराबोला की इक्वेशन है और लेस देन है। आप इसको इधर ले आओ तो S one less than zero का मतलब ये इस पैराबोला का इंटीरियर पोर्शन है। कौन सा parabola, y square less than two x plus three, ठीक है। चलो देखते हैं। और ये तो सिंपल है, z माइनस जेड वन का mod greater than equal to r. ये एक सर्कल है जिसका सेंटर तो है वन कॉमा जीरो, रेडियस वन है का आउटर पोर्शन है, उसका सरकमफ्रेंस और आउटर पोर्शन, क्योंकि इक्वल टू आ रहा है ना, इसको लिख सकते हैं एक सर्कल है जिसका सेंटर है वन कॉमा जीरो, रेडियस वन है उसकी, उसका आउटर पोर्शन लेना है। चलो ध्यान रखना इसका। और इसका मीनिंग क्या है देखो, z minus one upon z plus one का mod greater than equal to one. तो सबसे पहले इसमें एक छोटी बात ही ध्यान रखनी है, अपॉन में z प्लस वन है तो z not equal to minus one होगा, मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर माइनस वन नहीं लेना है, ध्यान रखें। ये करने के बाद एक काम करो, दोनों पे सेपरेट मोड लगा सकते हैं, z माइनस वन का मोड अपॉन z प्लस वन का मोड। जैसे ही क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया z माइनस वन का mod is greater than equal to z plus one का मोड। तो एक ऑप्शन तो क्या है, आप z को x plus iota y put करना, जैसे ही x plus iota y put करके स्क्वायरिंग करोगे ना तो इसको सोल्व करने पे आंसर आ जाएगा x less than equal to zero. क्या जाएगा, x less than equal to zero. या फिर इसको ज्योमेट्रिकली समझ सकते हो, देखो इधर इसका मीनिंग क्या है, z की वन कॉमा जीरो से डिस्टेंस, और इसका मीनिंग है z की माइनस वन कॉमा जीरो से डिस्टेंस। ये लो, तो इधर सुनो, ये माइनस वन कॉमा जीरो है, ये आपका वन कॉमा जीरो है। तो अगर z इस लाइन पे लोगे तो इस लाइन पे तो क्या होगा, इन दोनों पॉइंटों से डिस्टेंस आपकी इक्वल होगी, बट आपको वन कॉमा जीरो से डिस्टेंस को ग्रेटर लाना है, इसका मतलब z को इधर वाले रीजन में आना पड़ेगा। Z अगर इधर वाले रीजन में होगा तो हमेशा डिस्टेंस क्या होगी, z की वन से डिस्टेंस और इससे डिस्टेंस ज्यादा हो जाएगी, ठीक है। इसका मतलब z इधर होगा, इसका मीनिंग क्या होगा, x लेस देन जीरो, ठीक है। इस तरीके से करना है। चलो अब अपन क्या करते हैं, इन तीनों रीजन को एक साथ ड्रॉ करने की ट्राई करते हैं। तो देखो सभी, सबसे पहले x पे प्लेन ड्रॉ करें आप। जो पैराबोला है इसका वर्टेक्स कितना है, minus three by two comma zero, क्योंकि माइनस थ्री बाई टू पे जीरो होगा, ये जीरो पे जीरो होगा, और ये लेफ्ट वर्ड पैराबोला होगा, ठीक है, सॉरी राइट वर्ड, राइट की तरफ ओपन, ठीक है। ये पॉइंट कितना है, माइनस के three by two comma zero, ठीक है। चलो इसका इंटीरियर पोर्शन लेना, अंदर वाला पोर्शन ध्यान रखना। उसके बाद ये लाइन है x इक्वल टू जीरो, तो x इक्वल टू जीरो का इधर वाला पोर्शन आ गया ये, मतलब इन दोनों का कॉमन तो ये वाला पोर्शन आ गया। उसके बाद b का मीनिंग क्या है, एक सर्किल है जिसका सेंटर है वन कॉमा जीरो, रेडियस वन, इसका मीनिंग वो सर्किल बनेगा ऐसे, और सर्किल का बाहर वाला पोर्शन और सरकमफ्रेंस भी ले सकते हैं, मतलब जब इन सबका कॉमन लोगे तो इन तीनों का कॉमन पोर्शन ये आगे ध्यान रखें। चलो इन तीनों के कॉमन को अपन ब्लैक कलर से डिनोट कर देते हैं।
ये जो ब्लैक पोर्शन है इन तीनों का कॉमन पार्ट है, ये इसका कॉमन पार्ट आ गया, ठीक है। अब ये कह रहा है इस कॉमन पार्ट में टोटल कितने इंटीजर पॉइंट है, तो देखो ब्लैक बोर्ड पे ये जो पैराबोला है ना, इसमें x को जीरो लोगे तो ये आ जाएगा zero comma root three, yes sir, और ये आ गया जीरो कॉमा माइनस के रूट थ्री। तो देखो अपन वैसे ही दे सकते हैं, इधर पॉइंट होगा जीरो कॉमा माइनस वन, तो ये इंटीजर पॉइंट है, एक जीरो जीरो आ गया, एक जीरो कॉमा वन आ गया, यस सर, तीन आंसर तो ये लिख दिए मैंने, ठीक है, zero one zero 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 minus one. उसके बाद देखो इधर एक पॉइंट होगा माइनस के one comma zero, minus two comma zero तो बाहर आएगा तो बोल ही नहीं सकता, माइनस वन कॉमा जीरो लोगे तो देखो इधर आओ, ये वन है ना, तो वन के रिगार्डिंग लोगे तो ये पॉइंट हो सकता है मेरा माइनस वन कॉमा वन। अभी देखते हैं क्या ये अंदर होगा कि बाहर, और इसके नीचे आओगे तो इधर पॉइंट हो सकता है माइनस वन को माइनस वन। तो आप इधर देखो ना, अगर ये दोनों पॉइंट इसमें होंगे रीजन के अंदर, इसका meaning minus one comma one और माइनस वन को माइनस वन, इस पैराबोला को क्या करनी चाहिए, सेटिस्फाई। तो देखो पुट करके देख लेते हैं, x को माइनस वन वाई को वन लोगे तो one less than one, yes sir, ये इस पे लाई करेगा, क्या करेगा इस पे, अरे देखो ना, x को माइनस वन लो वाई को वन लो तो वन लेस देन वन आ गया, इसका मतलब ये इसकी सरकमफ्रेंस पे, ये गलत डायग्राम है, ये ऐसे होगा, ये इधर हो गया और ये इसके नीचे भी आएगा, यस सर। तो एक पॉइंट, दो पॉइंट, तीन पॉइंट, चार, पांच और छह, ये टोटल सिक्स पॉइंट है जिनके एक्स एंड वाई बहुत कोऑर्डिनेट आपके क्या होंगे, इंटीजर होंगे। बट इसमें जो ये वाला पॉइंट है क्या है, अरे यार इनको पॉइंट में लिखोगे ना, z equal to iota, z equal to zero, z equal to minus के आयोटा, ये क्या होगा, z equal to minus iota, ये क्या होगा, z equal to minus one, z equal to minus one minus iota, z equal to minus one plus iota. लेकिन क्वेश्चन में मना किया z equal to minus one को लेने के लिए, z equal to minus one का मतलब माइनस वन कॉमा जीरो, इसको इंक्लूड नहीं करना है, मतलब ये पॉइंट आपको नहीं लेना है। तो टोटल इसके कितना आंसर आएंगे बोलो, फाइव आंसर आएंगे, ठीक है। चलो ये तो हो गया ऐसे। अगले क्वेश्चन में बोला गया है इस रीजन का वो कॉम्प्लेक्स नंबर बताओ सबसे पहले जिसका मैग्नीट्यूड सबसे ज्यादा हो, सॉरी जिसका आर्ग्यूमेंट सबसे ग्रेटर हो। आर्ग्यूमेंट का मतलब उसका पॉजिटिव एक्स के साथ एंगल सबसे बड़ा आना चाहिए। तो देखो ना, जैसे लेट इस लाइन पे कोई भी पॉइंट लोगे, ये तो लेना नहीं है क्योंकि जीरो जीरो का आर्ग्यूमेंट तो क्या होगा, नॉट डिफाइंड। इस लाइन पे कोई भी पॉइंट लोगे तो उसका एंगल आएगा 90 और इधर आएगा माइनस के 90। अपन को चाहिए मैक्सिमम। उसके बाद अगर आपने कोई पॉइंट इधर लिया तो एम्पलीट्यूड बढ़ता जाएगा, कहीं भी लो ना, फिर और आगे आओगे तो और एम्पलीट्यूड बढ़ेगा। तो जब आप इस लाइन पे आ जाओगे नेगेटिव एक्स एक्सिस पे, तो इस केस में इसका एम्पलीट्यूड कितना बन जाएगा, पाई। इसका मतलब जो मैक्सिमम आर्गुमेंट आ सकता है वो क्या आ सकता है, पाई आ सकता है। तो ये मैक्सिमम पाई आ सकता है। तो देखो ना, ये जब पॉइंट लोगे आप माइनस के three by two comma zero, तो इस केस में इसका जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है वो कितना होगा, पाई होगा। तो उसने पूछा real part of this part, तो उसका रियल पार्ट क्या जाएगा, माइनस के थ्री बाई टू, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन को सोल्व करना है। इस लाइन पे कोई भी पॉइंट लोगे तो उस पॉइंट का जो एम्पलीट्यूड है वो कितना होगा, ऑलवेज पाई। इधर जाओगे तो फिर नेगेटिव में बन जाएगा, तो वो वैल्यू छोटी हो जाएगी आपकी। उसने पूछा मैक्सिमम एम्पलीट्यूड होना चाहिए, तो चलो एक बार देखते हैं अपन क्वेश्चंस को वंस अगेन। मे बी पूछा है इसने, मे बी क्या हो सकता है, इसने अपन को लिखा मे बी, एक बार वन से रुको एक मिनट सॉरी, तो मे बी बोला गया है, तो छोटी सी बात ये देखो, ए इंटरसेक्शन बी में the real part of the complex number in the region A intersection B intersection C having maximum amplitude may be, अपन को उसके रियल पार्ट बताना है जिसका एम्पलीट्यूड मैक्सिमम हो सकता है। तो देखो अगर ये पॉइंट लोगे तो उस केस में आंसर मैक्सिमम होगा इसका, ठीक है। तो ये क्या आ गया, माइनस के थ्री बाई टू, ठीक है। अगर आपने माइनस वन ले लिया तो माइनस वन के केस में तो देखो जेड माइनस वन ही आ गया, तो यहां माइनस वन, तो ये पॉइंट तो लेना ही नहीं है मेरे को, तो ये वैसे ही गलत हो गया, ठीक है, ये आपका करेक्ट हो गया। उसके बाद माइनस हाफ की बात करोगे तो अगर उसका, बात को सुनना, अगर उसका एक्स कोऑर्डिनेट माइनस हाफ है तो बच्चों वाई कोऑर्डिनेट तो नीचे भी आ सकता है ना, ऊपर आ सकता है, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में ये पॉसिबल, उसमें मतलब मे बी क्या हो सकता है, तो इसका आपको फाइनल आंसर फिल करना है माइनस के थ्री बाई टू, क्योंकि माइनस थ्री बाई टू के केस में केवल एक ही पॉइंट होगा सर। अरे यार देखो ना, जब आप ये पॉइंट लोगे तो माइनस थ्री बाई टू केवल इसी पॉइंट के लिए वैलिड होगा, बाकी जो ये पॉइंट है आपके माइनस हाफ माइनस टू की तो बात ही मत करो, माइनस हाफ और माइनस वन, तो माइनस वन इस लाइन पे होगा ना, तो माइनस वन के रिगार्डिंग अगर वाई कोऑर्डिनेट आपका कुछ हुआ ऊपर नीचे तो ये पॉइंट लेने पड़ेंगे, तो इन पॉइंट का आर्गुमेंट पाई नहीं होगा, इसका हो सकता है बट ये पॉइंट लेना नहीं है मेरे को। और माइनस के हाफ की बात करोगे तो माइनस हाफ के केस में तो ये पॉइंट लोगे तो सही आंसर, बट इन पॉइंटों के केस में आंसर हमेशा वैलिड नहीं होगा, उस केस में आर्गुमेंट ऑलवेज पाई नहीं होगा। और अगर ये पॉइंट लोगे आप तो ये एक ही पॉइंट है माइनस के थ्री बाई टू, क्योंकि माइनस थ्री बाई टू केवल इसी पॉइंट पे होगा एक्स कोऑर्डिनेट, इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो केवल इसी पॉइंट पे होगा, तो यही ऑप्शन आपका फिल होगा। तो मे बी का मतलब आपको ओनली सेकंड ऑप्शन ही इसको फिल करना है, ठीक है। चले, तो ये बात हुई अपने सेक्शन ए की। अब अपन बात करते हैं सेक्शन बी की, ठीक है।
तो सेक्शन बी का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, इसमें टोटल सेवन क्वेश्चन है, देखे one by one. A bag contain ten balls of which से some are black and other are white. एक बैग में टोटल टेन बॉल्स हैं, उनमें से कुछ बॉल तो आपकी ब्लैक है, कुछ अदर बॉल आर व्हाइट। कुछ बोला नहीं गया, दस बॉल हैं, उनमें से कुछ ब्लैक कुछ व्हाइट है, ठीक है। चलो, ए पर्सन ड्रॉन सिक्स बॉल, एक पर्सन उनमें से टोटल छह बॉल ड्रॉन करता है, and finds that three of them are white and three of them are black. मतलब उसने छह बॉल ड्रॉन की, उसमें तीन बॉल ब्लैक आती है, तीन व्हाइट आती है, मतलब दोनों बॉल सेम इक्वल नंबर में आती है, ठीक है। चलो, find the probability that number of white balls in the bag are same as black ball is m upon n. मतलब क्वेश्चन है find the probability that is m by n. ये फाइंड को हटा देना चाहिए वैसे कि probability that number of white balls in bag are same as balls is m by n. मतलब उस टेन में से आपको सिक्स बॉल ड्रॉन करनी है, और सिक्स बॉल ड्रॉन करने पे क्वेश्चन ने पहले बोल दिया कि तीन बॉल ब्लैक आती है, तीन ब्लैक, तीन बॉल आपकी व्हाइट आती है। तो प्रोबेबिलिटी आपको इस बात की बतानी है कि बैग में दोनों बॉल इक्वल नंबर में होनी चाहिए, दोनों बॉल फाइव फाइव होनी चाहिए, इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या हो सकती है, ठीक है। तो देखो उस क्वेश्चन को कैसे करना है, एक बार करते हैं स्टार्ट, समझना। देखो सिचुएशन क्या क्या हो सकती है क्वेश्चन में। टोटल टेन बॉल्स हैं, अब टेन बॉल में से क्वेश्चन ने ऑलरेडी बोल दिया कि सिक्स बॉल को ड्रॉन करना है, थ्री बॉल आपकी व्हाइट आती है, थ्री बॉल ब्लैक आती है, इसका मतलब फिक्स है मिनिमम उस बैग में तीन व्हाइट और तीन ब्लैक तो होंगी, बाकी की बॉल व्हाइट और ब्लैक कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो इसमें देखो क्या क्या ले सकता हूं मैं, थ्री बॉल आपकी व्हाइट हो तो सेवन बॉल ब्लैक हो सकती है, तो मैं इस केस में क्या करूंगा, थ्री व्हाइट और थ्री ब्लैक बॉल्स को ड्रॉन करूंगा। तो थ्री व्हाइट और थ्री ब्लैक बॉल्स को ड्रॉन करने की जो प्रोबेबिलिटी है वो क्या होगी, बोलो सभी, three C three into seven C three upon ten C three. Yes sir, इसका मीनिंग ये है कि अगर बैग में थ्री व्हाइट और सेवन ब्लैक बॉल हैं तो उनमें से थ्री व्हाइट और सेवन ब्लैक बॉल की प्रोबेबिलिटी अपॉन में तो सैंपल स्पेस आ गया, सॉरी टेन सी सिक्स, टेन में से सिक्स लेनी है, बट फेवरेबल केस का मतलब तीन में से तीन व्हाइट की तीन में से तीन व्हाइट लेने के तरीके थ्री सी थ्री और सेवन में से थ्री ब्लैक लेने के method seven C three. Yes sir. उसके बाद अगली सिचुएशन क्या हो सकती है समझो, बाई चांस अगर ब्लैक बॉल में बैग में चार व्हाइट हैं तो सिक्स मेरी ब्लैक हो सकती है। अगली सिचुएशन क्या होगी, फाइव व्हाइट फाइव ब्लैक हो सकती है।
नेक्स्ट बोलो सिक्स वाइट फोर ब्लैक हो सकती हैं, और लास्ट थिंग इज बोलो सेवन वाइट थ्री ब्लैक, क्योंकि थ्री वाइट और थ्री ब्लैक होना तो मस्ट है, ये लिखोगे ना। उसके बाद जब इस केस की बात करोगे कि बैग में अगर चार वाइट और सिक्स ब्लैक बॉल हैं तो थ्री वाइट और थ्री ब्लैक की probability is P, again three white comma three black, कौन सा सेकंड केस में, तो क्या लिखोगे बोलो four C three into six C three upon ten C six, ठीक है। ऐसे ही आप अगले के लिए लिख सकते हो ना, five C three into five C three upon ten C six, six C three into four C three upon ten C six, seven C three into three C three upon ten C six. ये तो आ गया क्वेश्चन का सैंपल स्पेस। सैंपल स्पेस का मतलब अगर बैग में ये बोले हैं तो तीन तीन निकालने के ये probability up to so on. तो सैंपल स्पेस में तो क्या करना है, इन सारी प्रोबेबिलिटीज को आपको ऐड कर देना है सात छह बार, एक दो तीन चार पांच छह बार। ये तो आ गया सैंपल स्पेस। उसके बाद फेवरेबल केस का मतलब क्या, जिसकी प्रोबेबिलिटी पूछी गई है। प्रोबेबिलिटी अपन को किस बात की बतानी है कि बैग में इक्वल नंबर्स ऑफ व्हाइट और ब्लैक बॉल होनी चाहिए। इसका मतलब पांच व्हाइट और पांच ब्लैक होने की जो प्रोबेबिलिटी है वो आपकी क्या होगी, अगर बैग में फाइव व्हाइट और फाइव ब्लैक बॉल्स हैं, ये प्रोबेबिलिटी आपको बतानी थी। तो फाइव व्हाइट और फाइव ब्लैक की जो प्रोबेबिलिटी वो क्या लिखोगे, five C three into five C three upon ten C six. तो देखो सैंपल स्पेस फेवरेबल केस लिखने के बाद जब एफ को एस से डिवाइड करोगे तो आपको रिक्वायर्ड प्रोबेबिलिटी फाइंड आउट हो जाएगी, ठीक है। अब इसके बाद क्वेश्चन को आप करना क्योंकि इसकी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये बीच में क्वेश्चन आ गया मैट्रिक्स का, कोई बात नहीं, कर देते हैं इसको, देख लेते हैं। P Q R be three non singular matrix. Non singular का मतलब जिसका अपन इनवर्स फाइंड आउट कर सकते हैं, मतलब पी क्यू आर का डिटरमिनेंट जीरो नहीं है, इनका ऑर्डर थ्री गिवन है। P square plus two I आपको जीरो गिवन है, लिखते हैं इसको, मतलब आपको गिवन है पी स्क्वायर की वैल्यू माइनस के टू आई, यस सर। फिर उसके बाद गिवन है determinant of two R minus P square, two R minus P square के डिटरमिनेंट की वैल्यू कितनी गिवन है बोलो, थर्टी टू। तो देन आपको दिस पार्ट का डिटरमिनेंट करना फाइंड आउट। तो देखो कैसे करोगे क्वेश्चन को, एक बार लिखते हैं जिसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है। कौन है आपको, पी की power five minus two P cube into R plus Q P square minus two Q R, sorry ये गिवन है कंडीशन में, ये भी आपको जीरो गिवन है। तो देन आपको क्या बताना है, Q minus P के स्क्वायर की वैल्यू को करना है कैलकुलेट, यस सर। तो देखो कैसे करोगे क्वेश्चन को समझो।
तो कोई एक बात समझ में आती है मेरे को, मैं पी स्क्वायर को माइनस टू आई पुट कर सकता हूं उसमें, तो पी स्क्वायर को माइनस टू आई लेने पे क्या गया, two R plus two I का डिटर्मिनेंट इक्वल टू 32। अब देखो टू कॉमन लोगे आप तो आपको पता होगा किसी डिटर्मिनेंट में से कुछ कांस्टेंट को बाहर लेते हैं, ये लिखा होगा सबने या पढ़ा होगा कि के आई का डिटर्मिनेंट अगर ए का ऑर्डर थ्री है तो बाहर क्या आता है के की power n, yes sir, determinant of A. तो अपन को पता है आर और आई का ऑर्डर थ्री है तो टू की पावर थ्री बाहर आ गया, मतलब एट बाहर आ गया, तो क्या आ गया आर प्लस आई का जो डिटर्मिनेंट है वो आपका फोर आ जाएगा। कितना जाएगा बोलो, फोर। ये एक रिलेशन आ गया, इसकी यूज करते हैं बाद में जरूरत पड़ेगी तो। इसके बाद इस कंडीशन को थोड़ा सॉल्व करते हैं क्योंकि अपन को वैल्यू किसकी चाहिए, कहां चला गया वो, Q minus P का डिटरमिनेंट का mod is not equal to, मतलब इसकी वैल्यू क्या नहीं हो सकती देखना है, तो चलो देखते हैं। तो सबसे पहले एक काम करो, इसको सिंप्लीफाई करो, अपन को Q और P से मतलब है। एक काम करो, इस P को थोड़ा सिंप्लीफाई कर दें अपन। देखो P square मेरा माइनस टू आई है, तो P की पावर फोर क्या आने वाला है, P की पावर फोर का मतलब इसको दो बार मल्टीप्लाई करो तो कितना आ गया, चार आई आ गया। और P की पावर फाइव की बात करोगे तो इस P की पावर फोर को दोबारा P से मल्टीप्लाई कर दो तो फोर पी आ गया। लो नहीं आई समझ में बात, P square minus two I है तो P four आ गया फोर आई, दो बार मल्टीप्लाई, P की पावर फाइव तो P से मल्टीप्लाई कर दो ना, तो P की पावर फाइव को मैं फोर पी ले सकता हूं। तो देखो लिखते हैं, P की पावर फाइव तो आए, P की पावर फाइव तो आ गया four P minus two R P cube, P square मेरे पास माइनस टू आई है तो इसको अगेन P से मल्टीप्लाई कर दो ना, तो P cube कितना जाएगा, तो किसी मैट्रिक्स को आई से मल्टीप्लाई करने पे वो मैट्रिक्स ही आती है, तो माइनस की टू पी आ गया लो। तो P cube को जब माइनस की टू पी लोगे, P cube को माइनस टू पी तो प्लस ये आ गया फोर पी, तो ये आ गया फोर आर पी। करते हैं जितना सिंपल हो सकता है। उसके बाद अगेन पी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, माइनस की टू आई, तो कितना आ गया माइनस की टू क्यू, पी स्क्वायर को माइनस की टू आई लोगे और minus two Q R equal to zero. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते देखो, फर्स्ट और सेकंड में तो कॉमन आ गया फोर पी, तो जब फोर पी कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में आ गया रे आई प्लस आर, क्या गया बोलो आई प्लस आर. इतना आने के बाद माइनस इसमें कॉमन आ गया टू क्यू, तो वंस अगेन ब्रैकेट में आ गया आई प्लस आर. तो आप अगेन I plus are को कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में क्या आ गया देखो, आई प्लस आर को कॉमन लेने पे ब्रैकेट में आ गया four P minus two Q equal to zero. ठीक है, इतना आने के बाद देखो इसमें क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। या तो आप लिखोगे I plus R equal to zero और four P minus two Q equal to zero.
I plus R equal to zero, या फिर लिख सकते हो four P minus two Q equal to zero. और एक बात को सोचो ना, I plus are zero हो भी सकता और नहीं भी, बट जब आपको क्वेश्चन में गिवन है आर प्लस आई का मोड, बात को सुनना केयरफुली, आर प्लस आई का मोड, इसका मतलब क्या है, या का मतलब क्या है, आई प्लस आर की वैल्यू नल मैट्रिक्स हो सकती है या नॉट नल। तो जब क्वेश्चन में गिवन है, एक बात बताओ, अगर आई प्लस आर मेरा नल मैट्रिक्स है तो इसका डिटरमिनेंट भी क्या आएगा, जीरो। और क्वेश्चन में जब आपको पता है आई प्लस आर का डिटरमिनेंट फोर आ गया, इसका मतलब ये तो जीरो आ नहीं सकता, फिर ये तो जीरो आ नहीं सकता, तो फिर जीरो इसको होना पड़ेगा, फिर इसको क्या होना पड़ेगा बोलो, जीरो। तो क्या आ गया, four P equal to two Q आ गया। तो आप लिख सकते हो बेटा Q equal to two P, क्या लिख सकते हैं, क्यू को मैं पुट कर सकता हूं टू पी। तो क्यू अगर टू पी आ गया तो एक काम करो ना, क्यू की वैल्यू को जब टू पी लोगे तो two P minus P P, तो ये आ गया डिटरमिनेंट ऑफ पी का स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई करने पे क्या आ गया, डिटरमिनेंट ऑफ पी का स्क्वायर। अब अगर ये डिटरमिनेंट ऑफ पी का स्क्वायर है तो एक काम करो ना, इसका दोनों तरफ अपन डिटरमिनेंट ले लेते हैं, तो डिटरमिनेंट ऑफ पी का स्क्वायर कितना जाएगा, माइनस टू आई का डिटरमिनेंट, ये मोड नहीं ध्यान रखना। तो माइनस टू को बाहर लोगे तो माइनस टू की पावर थ्री, तो माइनस एट आ जाएगा। तो पी स्क्वायर का डिटरमिनेंट क्या आएगा, माइनस एट आ गया। अब बच्चों को लग रहा होगा सर किसी डिटरमिनेंट का स्क्वायर माइनस एट कैसे आ सकता है, तो एक बात बताओ, अगर उसकी इंटीजर इमेजिनरी हो तो आ सकता है ना। तो क्वेश्चन में ऐसा कहीं नहीं बोला गया है कि पी क्यू आर की जो इंटीजर वो रियल इंटीजर है, ठीक है ना। तो पी स्क्वायर का डिटरमिनेंट माइनस एट आ गया, तो क्वेश्चन ने यही पूछा गया है, और ये मेरा पी स्क्वायर के इक्विवेलेंट है डिटरमिनेंट ऑफ, तो इसका आंसर क्या आएगा, माइनस के एट। तो क्वेश्चन ने पूछा इज नॉट इक्वल टू, तो माइनस एट के अलावा सारे ऑप्शन फिल कर दो, तो इसका सेकंड, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन आपको फिल करना है, ठीक है। चले उसके बाद देखो थर्ड क्वेश्चन में क्या करना है, ये एक अच्छा क्वेश्चन है। Let capital N has total 105 factors including 1 and n, मतलब एक नंबर एन है जिसके टोटल आपको डिवाइजर्स गिवन है 105। इस नंबर एन के टोटल डिवाइजर्स 105 है, फैक्टर का मतलब उसके डिवाइजर्स गिवन है 105, जिसमें नंबर 1 और एन को भी इंक्लूड करना है, क्योंकि जो अपन डिवाइजर्स की नंबर ऑफ काउंटिंग करते हैं उसमें जनरली 1 और एन को लिखते हैं, ठीक है। चलो, if n is divisible by 1000, मतलब जो नंबर एन है, जो नंबर एन एक नंबर एन है जिसके टोटल डिवाइजर्स हैं 105 और वो नंबर एन आपका 1000 से क्या है, डिविजिबल है, ठीक है। चले, then the total number of odd factors of n lying between 1 and n can be, मतलब इस नंबर एन के टोटल ऑड डिवाइजर्स कितने हो सकते हैं 1 और एन के बिटवीन, जिसमें 1 और एन को इंक्लूड नहीं करना, ध्यान रखना इस बात को। तो देखो कैसे करोगे क्वेश्चन को, अच्छा क्वेश्चन है।
जैसे लेट एक नंबर एन है आपका, उसको मैंने ऐसे मान लिया टू की पावर अल्फा वन, अभी समझ में आ जाएगा सबको, थ्री की पावर अल्फा टू, फाइव की पावर अल्फा थ्री, क्योंकि जब भी अपन डिवाइजर्स की बात करते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं, उसके प्राइम फैक्टर करते हैं। ये लिखने के बाद सबसे पहला काम तो ये देखो, जो नंबर एन है ना उसको वन थाउजेंड से डिवाइड करना है, मतलब जो नंबर एन है वो वन थाउजेंड से डिविजिबल है। इसका मीनिंग क्या होगा, इसका मीनिंग है आठ गुणा एक सौ पच्चीस, इसका मीनिंग है एट इंटू वन ट्वेंटी। इसके भी करो प्राइम फैक्टर तो कितना आ गए, टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर थ्री। इसका मीनिंग क्या है कि नंबर एन अगर वन थाउजेंड से डिविजिबल है तो देन जो नंबर एन है इसमें टू कम से कम तीन बार और फाइव भी कम से कम तीन बार आना चाहिए, मतलब अल्फा वन अल्फा थ्री की वैल्यू मिनिमम तीन तो होनी होनी चाहिए, कम से कम बोला गया है। Alpha one comma alpha three is greater than equal to three, क्योंकि जब मिनिमम तीन तीन लोगे तो उस केस में नंबर एन वन थाउजेंड से डिविजिबल हो सकता है, ठीक है। चलो उसके बाद जो नंबर एन है इसके टोटल डिवाइजर गिवन है एक सौ पांच, तो एक बात बताओ, अगर नंबर एन इस फॉर्मेट में है तो डिवाइजर्स का फॉर्मूला क्या था, alpha one plus one into alpha two plus one into alpha three plus one. Yes sir, तो देखो कैसे करना है, ये वन जीरो फाइव है, इसके करो फैक्टर, तो क्या होंगे थ्री पैंतीस, हाँ पंद्रह सैंतीस, हाँ ठीक है, थ्री फाइव सेवन आ गया। मतलब जो नंबर एन के डिवाइजर है एक सौ पांच, उसको मैंने क्या लिख दिया three into five into seven, और थ्री फाइव सेवन तीनों कैसे नंबर है, प्राइम फैक्टर है ना। तो एक बात बताओ, ये थ्री कब आ सकता है, मेरी बात को सुनना, थ्री का मतलब टू प्लस वन, अगला फोर प्लस वन और अगला एक आ गया सिक्स प्लस वन। मतलब ये जो अल्फा वन अल्फा टू इनमें वन वन ऐड करोगे तो वो इस पैटर्न में आना चाहिए, कोई सा भी आ सकता है। जैसे लेट अल्फा टू में अल्फा टू को फोर मान लिया तो फोर प्लस वन आ गया, अल्फा थ्री को मैंने टू मान लिया तो टू प्लस वन आ गया, और अल्फा वन को सिक्स मान लिया तो सिक्स प्लस वन आ गया। बट हमको ध्यान ये देना है अल्फा वन अल्फा टू मिनिमम आपके थ्री हैं, तो जब इनका प्लस करोगे alpha one plus one comma alpha three plus one is greater than equal to four, इसका मतलब फिक्स हो गया कि alpha one alpha two plus four आ गया। इसका मीनिंग जो थ्री की पावर अल्फा टू है ये मेरा टू प्लस वन होगा हमेशा। क्या होगा बोलो, टू प्लस वन। अरे यार ये फोर प्लस वन और सिक्स प्लस वन लाना है, इसका मतलब टू की पावर और फाइव की पावर तीन से ज्यादा लेनी पड़ेगी आपको, क्योंकि अगर इस पावर को ज्यादा लोगे आप तो फिर ये कम हो जाएंगी ना, तो उनका प्रोडक्ट थ्री फाइव सेवन आ ही नहीं सकता। समझे मेरी बात को, सिंपल सी बात है ना। जैसे मैंने बोला फोर प्लस वन लाना है, फोर प्लस वन लाने का मतलब alpha one alpha two alpha three में से एक को फोर मानो, तो अगर आपने इसको फोर मान लिया तो एक बात बताओ, इसको फोर मान लिया तो इसको टू मानोगे, इसको सिक्स, तो ये टू थोड़ी आएगा, ये तो कम से कम तीन आना चाहिए। इसका मतलब फिक्स हो गया कि मैं इसको टू प्लस वन मान सकता हूँ, ठीक है। तो इसको दोबारा करते हैं, दोबारा क्या समझ लो अब तो, तो सिंपल हो गया, इसको ऐसे लिखते हैं एन इक्वल टू तो टू की पावर चार हो सकती है, तो फाइव की पावर सिक्स हो सकती है, हो गया ना। और थ्री की पावर अल्फा टू, तो थ्री की पावर टू हो सकती है। इसमें थ्री की जगह सेम लिख दो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि फैक्टर सारे प्राइम होते हैं, ठीक है ना। चले तो टू की पावर को आपने फोर लेट किया, थ्री बात को सुनना, और थ्री की पावर को टू लेट किया और फाइव की पावर को मैंने सिक्स लेट किया। तो हाँ, इसके डिवाइजर्स ये भी हो सकते हैं और ये नंबर मेरा वन थाउजेंड से भी डिविजिबल है। इसके बाद अगला COMBINATION क्या हो सकता है, एक बार इसको उल्टा कर दो, टू की पावर सिक्स ले सकते हैं, थ्री की पावर टू ले सकते हैं, फाइव की पावर में फोर ले सकता हूं। ये भी पॉसिबल COMBINATION हो सकता है। और अगली बार एक काम करो ना, ये थ्री को भी क्यों लेते हो, जैसे लेट ये तो फिक्स है, इस सॉरी इसको और इसको, इन दोनों में से एक अगर टू पे आ गया तो दूसरा फाइव पे आना चाहिए, ये तो फिक्स है ना। तो जैसे लेट मैंने इसकी बात की, एक बार इसको ढंग से समझने की ट्राई करना, इस पोर्शन को हटा देते, इसकी कोई जरूरत नहीं है अपन को। अगला COMBINATION क्या हो सकता है, देखो जैसे लेट आपने क्या किया, टू की पावर फाइव की पावर तो ली सिक्स, थ्री की बात ही मत करो, थ्री की पावर जीरो मान लो आप। तो एक काम करो ना, अब फाइव की पावर सिक्स लेने का मतलब सेवन तो आ गया, और ये कितना है बोलो, चार पांच पंद्रह, तो पंद्रह लाने के लिए काम करो ना, टू की पावर फोर्टीन मान लो, दिक्कत क्या आ रही है? ये सर अभी तो वही बात हुई ना, फिफ्टीन इंटू सेवन एक सौ पांच आ गया। उसके बाद कुछ बच्चे बोलेंगे एक काम करो, इस फोर प्लस वन को इधर, सॉरी इस टू प्लस वन को इसके साथ ले जाओ, तो उसको ऐसे भी लिख सकता हूं मैं, देखो n इक्वल टू टू की पावर तो रखो फोर इंटू फाइव की पावर किधर करो, फाइव की पावर लेके आनी है तो सात तीन इक्कीस कर देते हैं, इक्कीस का मतलब बीस कर दो इसको लो, तो एक बार सॉरी फोर तो इधर कर दिया ना, तो तीन इक्कीस बीस सही है, तो ट्वेंटी लेने पे क्या आ गया, ट्वेंटी वन प्लस फाइव, तो इक्कीस गुणा पांच अगेन एक सौ पांच आ गया, ये हो सकता है ना। उसके बाद इसके भी दो COMBINATION और बना सकते हैं, बना देते प्रॉपर समझाने के लिए। तो इसमें क्या लिखोगे, n इक्वल टू बोलो, इस बार टू को इसके साथ लाना है, मतलब मेरे को क्या लेके आना है, सिक्स और ये प्लस सात तीन इक्कीस लाना है, तो एक काम करो टू की पावर ट्वेंटी लिख दो इंटू फाइव की पावर फोर, और नेक्स्ट is बोलो क्या करो, इस टू को इस पे ले जाओ, तो अगेन टू की पावर सिक्स इंटू फाइव की पावर फोर्टीन, यस सर, तो फोर्टीन लेने पे पंद्रह और सात एक सौ पांच, ये COMBINATION बना सकते हैं अपन। टोटल सिक्स COMBINATION हैं, ठीक है ना। ये पॉसिबल COMBINATION लोगे तो उस केस में टोटल डिवाइजर आपके वन जीरो फाइव होंगे और जो नंबर एन है वो आपका वन थाउजेंड से क्या होगा, डिविजिबल होगा। यस सर, ये फिक्स है, हर क्वेश्चन में यही पॉसिबल COMBINATION होंगे अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ गया तो, ठीक है। चलो अब देखो इसने पूछा है ऑड डिवाइजर्स कितने हो सकते हैं, तो कोई भी नंबर ऑड नंबर कब होगा, जब उसमें टू का मल्टीपल नहीं होगा। अब सुनना बात को ढंग से, ये सारा थ्योरेटिकल पार्ट है जो आना चाहिए अपन को। तो देखो अगर मैंने इसमें से ये हटा दिया तो नंबर अगर इस फॉर्मेट में लोगे तो उसके सारे डिवाइजर ऑड होंगे ना, तो इसके डिवाइजर कितने होंगे टोटल, थ्री इंटू सेवन इक्कीस। अरे यार और डिवाइजर में क्या करो, उसको हटा, रिमूव कर दो। इसको रिमूव किया तो थ्री इंटू सिक्स इक्कीस आ गया ना। बट इस ट्वेंटी वन में जब आपने टू की पावर फोर को रिमूव किया तो नंबर एन तो आ नहीं सकता ना, बट जब ये लोगे तो उसमें इसका एक डिवाइजर वन भी आएगा। लेकिन क्वेश्चन ने पूछा गया वन और एन के बिटवीन डिवाइजर क्या होंगे, तो इसके अकॉर्डिंग तो आंसर जाएगा ट्वेंटी। तो एक तो फोर ऑप्शन आ सकता है इसमें। अगेन इसको हटाओ तो चार पंद्रह, टोटल पंद्रह डिवाइजर है और, बट मेरे को वन को नहीं लेना है तो इसके अकॉर्डिंग फोर्टीन आंसर आ सकता है। इसको, इसको भूल जाओ आप, क्योंकि ऑड लाना है तो दो को हटाओ, तो फाइव प्लस सिक्स सेवन आ गया ना, बट मेरे को वन को नहीं लेना है तो इससे भी सिक्स आंसर आ गया। इसमें इसको भूल जाओ तो इक्कीस आ गया, तो अगेन बीस आ गया, ठीक है। इसमें इसको भूल जाओ तो फाइव फोर प्लस वन फाइव होगा, लेकिन वन को नहीं लेना है तो अगेन फोर आ गया आंसर। और इधर कितना आ गया बोलो, अगेन फोर्टीन आंसर आ गया। तो जो डिवाइजर्स हैं और डिवाइजर या तो वो ट्वेंटी हो सकते हैं, फोर्टीन हो सकते हैं, फोर हो सकते हैं और सिक्स हो सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग इसके all four options are correct, ठीक है। इस तरीके से करना क्वेश्चन को। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये probability का क्वेश्चन है। Let a bag contain fifteen balls in which the balls can have either black और ब्लैक कलर और व्हाइट कलर। मतलब एक बैग में टोटल फिफ्टीन बॉल्स हैं, उनमें से कुछ ब्लैक हैं कुछ व्हाइट बॉल्स हैं। If B N is the event that, एक बी एन इवेंट बोला गया that the bag contain exactly N black balls. B N का मतलब क्या है कि उस बैग में एग्जैक्टली एन आपकी ब्लैक बॉल्स हैं and its probability is proportional to the N square. मतलब बैग में अगर एन आपकी ब्लैक बॉल्स हैं तो उसकी probability क्या है, एन स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है। तो इसका मतलब क्या है कि probability of B N, B N का मतलब बैग में एन ब्लैक बॉल होने की जो probability है वो किसके प्रोपोर्शनल है बोलो, एन स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है। ये सर, तो इस प्रोपोर्शनल को हटाओगे तो क्या आ गया, इसकी जरूरत पड़ेगी क्वेश्चन में, B N equal to K N square. इसका मीनिंग ये है कि जैसे लेट एन को मैंने वन लिया तो बी वन का मतलब क्या है, अगर बैग में एक बॉल आपकी ब्लैक है तो उसकी probability क्या होगी, के इंटू वन की probability की होगी। अगर एन को टू लिया तो बैग में दो बॉल आपकी ब्लैक बॉल हो तो उसकी probability क्या होगी, टू स्क्वायर फोर की होगी। के की वैल्यू की बात करेंगे बाद में, इससे तो ये आ गया। उसके बाद क्या बोला गया है, कहां चला गया वो, and E is the event of getting a black ball when, मतलब एक इवेंट ई है जिसका मतलब क्या है, गेटिंग ए ब्लैक बॉल। एक बॉल आपको ड्रॉ करनी है वो कैसी होनी चाहिए, ब्लैक बॉल होनी चाहिए। When a ball is drawn randomly from the bag, मतलब अगर बैग से आप एक बॉल निकालते हो तो उस बॉल के ब्लैक होने की जो PROBABILITY है उसको इवेंट ई नेम दिया गया है। बैग में से आपने एक बॉल ड्रॉन की और ड्रॉन बॉल के ब्लैक होने की जो PROBABILITY है उस इवेंट को क्या नेम दिया गया है, ई नेम दिया गया है। तो देखो पहला क्वेश्चन तो क्या है, sigma n equal to zero से fifteen B P n equal to one, मतलब एन को जीरो लोगे तो P V zero plus P V one, तो ये तो सिंपल है ना। एक बात बताओ, जैसे बी एन आपको गिवन है, बैग में एक भी बॉल व्हाइट ब्लैक नहीं हो, प्लस बैग में एक बॉल ब्लैक हो, प्लस दो बॉल ब्लैक हो, अप टू सारी की सारी बॉल ब्लैक हो, इन सारी PROBABILITY का सम हमेशा वन होगा ना। अरे यार बैग में या तो ब्लैक होगी या व्हाइट, तो कुछ भी होना, अगर बैग में एक बॉल व्हाइट है, ब्लैक है, जीरो ब्लैक है, उसकी PROBABILITY एक ब्लैक की PROBABILITY, दो की, तीन की, अप टू एन की, सॉरी पंद्रह लिख सकते हैं, मैक्सिमम पंद्रह है, इन सबकी PROBABILITY का सम हमेशा वन होगा। ये सर, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन तो हमेशा करेक्ट होगा और इसकी हेल्प से अपन के की वैल्यू निकाल सकते हैं। बी जीरो का मतलब एन को जीरो लोगे तो जीरो आगे हटाओ, इसमें क्या आएगा, के आ गया, अगले में चार के आ जाएगा, अगले में आठ के आ गया और अगले में आ जाएगा पंद्रह के, पंद्रह स्क्वायर के इक्वल टू वन। के जब कॉमन लोगे तो क्या आ गया, one square plus two square plus three square plus fifteen का स्क्वायर। यस सर, तो क्या बन गया, वन से लेके एन की स्क्वायर का सम, तो n into n plus one, two n plus one by six का फॉर्मूला लगा के उसमें के को जब फिफ्टीन लोगे और उसके गुणा भाग करोगे बच्चों, तो इसमें जो के की वैल्यू आती है वो आती है वन अपॉन बारह सौ चालीस, जितना मेरे को याद है, ठीक है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन हो गया और फर्स्ट ऑप्शन की हेल्प से आपने इस प्रोपोर्शनल कांस्टेंट की वैल्यू को भी कर दिया फाइंड आउट। यस सर, इतना आने के बाद अब आगे क्या करना है वो देखो, सेकंड और थर्ड ऑप्शन को वेरीफाई करना है क्योंकि थर्ड और फोर्थ ऑप्शन तो एक जैसे ही है। तो आ जाओ सब मेरी तरफ दोबारा, इसको हटा देते हैं इधर से। देखो PE equal to twenty four upon thirty three. P का मतलब क्या है, इवेंट ई की PROBABILITY बताओ। इवेंट ई का मतलब क्या है कि बैग में से आप एक बॉल ड्रॉन करते हो तो उस बॉल के ब्लैक होने की PROBABILITY को डिनोट करता है। क्या करता है वो, बॉल के ब्लैक होने की PROBABILITY को डिनोट करता है। तो एक बात खुद सोचो ना, जो पीई है इसका मतलब क्या है, पीई का मीनिंग है कि बैग में से एक बॉल ड्रॉन की और वो ड्रॉन बॉल कैसी हो बोलो, ब्लैक हो। तो सिंपल सी बात यह है कि बैग में टोटल फिफ्टीन बॉल्स हैं, तो फिफ्टीन बॉल्स में से जीरो बॉल आपकी ब्लैक हो सकती है, बाकी सारी की सारी व्हाइट हो सकती है। एक व्हाइट, एक ब्लैक, फोर्टीन व्हाइट, तो उसके रिगार्डिंग सब में अलग अलग प्रोबेबिलिटीज को आपको ऐड करना पड़ेगा। तो उसको मैं सीधे लिख सकता हूं, समझ जाओगे आप सभी। सिग्मा n इक्वल टू जीरो से fifteen P B N into probability of E upon B N. इसका मीनिंग क्या है, जैसे एन को जीरो लिया, बैग में सारी की सारी बॉल व्हाइट है तो बैग में से एक ब्लैक बॉल निकलने की प्रोबेबिलिटी, अरे यही तो मीनिंग है ना भाई, बैग में बॉल रखी हुई है, आपको एक बॉल ड्रॉन करना है, तो इवेंट ई का मतलब है उस बॉल के ब्लैक होने की प्रोबेबिलिटी बताओ आप। तो इसमें पंद्रह केस होंगे टोटल, सोलह केस कि बैग में सारी की सारी बॉल व्हाइट है तो एक बॉल ड्रॉन करने पे उसके ब्लैक होने की प्रोबेबिलिटी जीरो होगी, प्लस अगर उसमें एक बॉल तो है आपकी ब्लैक और फोर्टीन है व्हाइट, तो अगेन वन बॉल के ब्लैक होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि वन बाई फिफ्टीन, ठीक है। तो क्या करना है देखो, तो इसमें सारी प्रोबेबिलिटी को ऐड करना है। आप ऐसे लिख सकते हो, ये एक तरीके से टोटल प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है, किसका बोलो, टोटल प्रोबेबिलिटी लॉ का क्वेश्चन आ गया। तो इसमें क्या मीनिंग होगा देखो, लिख सकते हैं सिग्मा एन इक्वल टू जीरो से फिफ्टीन। पहले सिग्मा को ओपन करने से पहले सीधे लिख दो ना पी बी एन, मतलब बैग में एन अगर ब्लैक बॉल हो तो उसकी प्रोबेबिलिटी किसकी इक्विवेलेंट होगी, के एन स्क्वायर की इक्विवेलेंट, ये लो, और into E upon B N. इसका मतलब क्या है कि बैग में एन बॉल आपकी ब्लैक है तो उसमें से एक बॉल को ड्रॉन करने की प्रोबेबिलिटी बताओ। तो देखो ब्लैक बोर्ड पे जैसे लेट टोटल पंद्रह बॉल हैं, इनमें से एन बॉल तो है आपकी ब्लैक, तो फिफ्टीन माइनस एन बॉल होंगी आपकी व्हाइट। तो एन ब्लैक बॉल और fifteen minus N white ball में से आपको एक बॉल को ड्रॉन करना है और ड्रॉन बॉल is black, तो उस एक बॉल के प्रोबेबिलिटी ऑफ ई इंटरसेक्शन, उसके ब्लैक बॉल की एक बॉल ड्रॉ करनी, वन इंटरसेक्शन व्हाइट, एक बॉल के एक बॉल को ड्रॉन करने पे उसके ब्लैक होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, एन में से आप एक बॉल सेलेक्ट करो ब्लैक अपॉन टोटल कितनी है fifteen C one, yes sir. ऊपर तो क्या गया N C one, N black में से वन बॉल को सेलेक्ट करने का method N C one upon total में से एक बॉल, तो कितना आ गया एन बाई फिफ्टीन आ गया, ये लो ये आ गया N by fifteen, yes sir. इतना आने के बाद देखो के अपॉन फिफ्टीन तो कांस्टेंट है, सिग्मा से बाहर आ जाएगा, ये लो के अपॉन फिफ्टीन तो कांस्टेंट है, सिग्मा से बाहर आ गया, और अंदर आ गया सिग्मा एन क्यूब, और सीधी सीधी बात है जीरो से फिफ्टीन पुट करोगे तो सिग्मा एन क्यूब का formula N into N plus one by two का होल स्क्वायर, और एन को पंद्रह पुट करके सोल्व कर देना, आंसर जाएगा आपका, के की वैल्यू आपको पता ही है, ठीक है। तो जब पुट पुट करोगे ना तो ये आंसर करेक्ट आएगा आपका, ठीक है। तो ये सेकंड पार्ट ऐसे करना है, इसको करना है टोटल प्रोबेबिलिटी लॉ से, यस सर। अब थर्ड और फोर्थ को कैसे करना है, एक ऑप्शन ये और देख लेते हैं, इसकी तो जरूरत पड़ेगी तो बता देना, उधर लिखा हुआ है। P B five upon E का मतलब क्या है, ये क्वेश्चन है आपका किसका, कंडीशन PROBABILITY का। पी ए अपॉन बी का मतलब P A intersection B upon P B, तो लिख सकते हैं ना इसको P B five intersection E upon P E, yes sir. तो देखो ये तो बहुत सिंपल है, नीचे तो क्या आएगा, इवेंट ई की PROBABILITY ऑलरेडी कर चुके हो twenty four by thirty one, क्योंकि बी पार्ट हो गया तो ही सी और डी पे टच कर पाओगे आप। और न्यूमेरेटर का मतलब क्या है, इवेंट ई को ध्यान में रख के बी फाइव, इसका मीनिंग क्या लिख सकते हैं अपन? अरे इसका सीधा साधा मीनिंग है कि यदि बैग में, यदि बैग में पाँच बॉल आपकी व्हाइट हैं तो इवेंट ई की PROBABILITY बताओ। क्या मतलब इसका, यदि बैग में पाँच बॉल आपकी ब्लैक हैं तो उसमें से एक बॉल जो ड्रॉन की है उसके ब्लैक होने की PROBABILITY आपको लिखनी है सर। या फिर इसको ऐसे लिख सकते हो, इसको लिख सकते हैं पी, ये फॉर्मूला लिख सकते हो P B five into P B five upon E. अरे यही तो मीनिंग है, आप थोड़ा प्रैक्टिकली समझे। मैं सीधा लिख सकता हूं कि बैग में अगर पाँच बॉल ब्लैक हैं तो उसमें से एक बॉल के ब्लैक होने की PROBABILITY बताओ। तो देखो मैं इसको सीधा समझा सकता हूं आपको विदाउट फॉर्मूले से, ऐसे जैसे एक काम करते हैं अपन, स्पेस क्रिएट करते हैं थोड़ा, के तो आगे ध्यान रखना। इस लाइन का मीनिंग क्या है, ये तो फॉर्मूला हो गया, सॉरी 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 सॉरी, इसका मीनिंग क्या है कि बैग में अगर पाँच बॉल आपकी ब्लैक है, सॉरी बैग में अगर पाँच बॉल ब्लैक है तो उसकी PROBABILITY क्या लिखोगे, लिखा था ना P B N equal to K N square, yes sir. तो बैग में अगर पाँच बॉल आपकी ब्लैक है तो उसकी PROBABILITY क्या जाएगी, ट्वेंटी फाइव के, यस सर। ये तो क्या था, बैग में पाँच बॉल ब्लैक की PROBABILITY, और यदि बैग में पाँच बॉल आपकी कैसी है बोलो ब्लैक है, तो उसमें से ड्रोन बॉल के, ड्रोन वन बॉल के ब्लैक होने की PROBABILITY क्या लिखोगे, five C one upon fifteen, yes sir. बस इसी को सोल्व करना अपन को, और अपॉन में तो वो लिखना ही लिखना है, तो कितना आ गया, के की वैल्यू पता है आपको, और सही है ना, इसको सोल्व कर दो आप। और इसका मतलब भी तो यही है ना, पी बी फाइव का मतलब बैग में पाँच बॉल के ब्लैक होने की PROBABILITY five N square, sorry K N S, K पच्चीस इंटू, अगर बैग में पाँच बॉल आपकी ब्लैक हैं तो उसमें से एक बॉल को ड्रॉन करने की PROBABILITY, तो वही लिखोगे ना five by fifteen, yes sir. ठीक है, तो इसको सोल्व कर देना, तो आपका फोर्थ ऑप्शन इसमें मैच कर जाएगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन को सोल्व करना, ठीक है। चले इसका फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ ऑप्शन बेटा करेक्ट होगा।
उसके बाद देखो फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, a bag initially contain one red and two black balls. एक बैग में इनिशियली क्या बोला गया है, वन रेड और टू आपकी ब्लू बॉल्स है, ठीक है। An experiment consisting of selecting a ball at random, noticing its color and replaced it together with an additional ball of the same color। मतलब इस बैग में से आपने वन बॉल को ड्रॉन किया, वन बॉल को ड्रॉन करने के बाद उसका कलर नोटिस किया, माना वो बॉल रेड आती है तो आप क्या करोगे, एक सेम कलर की एडिशनल बॉल के साथ उसको दोबारा पुट कर दोगे। ये प्रोसेस आपको थ्री टाइम्स करनी है। These process repeated three times. Then क्या बोला गया क्वेश्चन में, वन बाई ऑप्शंस बोले गए, probability that at least one blue ball is drawn is point nine। मतलब आपने तीन बार बॉल को ड्रॉन किया वन बाई वन, तो क्वेश्चन बोला गया at least one blue ball drawn, मतलब तीनों प्रोसेस में कम से कम एक बार आपकी कौन सी बॉल आनी चाहिए, ब्लू बॉल। मतलब तीन बार प्रोसेस करोगे आप तो पहली बार ब्लैक आ सकती है, सॉरी ब्लू आ सकती है, बाकी दो बार ब्लू नहीं आए, या दो बार ब्लू आ सकती है, एक बार ब्लू नहीं हो, ये तीनों की तीनों बार ब्लू आ सकती है। मतलब एटलीस्ट वन ब्लू की प्रोबेबिलिटी बताओ, तो सीधा कर दो ना, वन माइनस जब एक ही बार ब्लू बॉल नहीं आए, टोटल में से प्रोबेबिलिटी वन का मतलब टोटल प्रोबेबिलिटी वन होगी ना, तो वन में से जब ऑल टाइम्स आपकी रेड बॉल आए, इसको माइनस करोगे तो कौन से बचेंगे, जब कम से कम एक बार आपकी ब्लू बॉल होगी। तो तीनों बार रेड बॉल आने की प्रोबेबिलिटी के लिए क्या करो, केवल रेड बॉल का ट्री डायग्राम बना दो आप। पहली बार एक बॉल ड्रोन की रेड आना चाहिए, तो रेड आने के लिए क्या करोगे, एक बॉल रेड ड्रॉ की, तो अगली बार बैग में क्या होगी, दो रेड और दो व्हाइट, क्योंकि एक एडिशनल बॉल। फिर अगेन आपने, तो ये फर्स्ट बॉल, अगेन आपने एक रेड बॉल को ड्रॉन किया, तो क्या होगा, थ्री रेड और फाइव, सॉरी थ्री रेड और टू ब्लैक, और एक बार और कर देना है, तीन बार प्रोसेस है, एक बार दो बार, तो अगेन क्या होगा बोलो, चार रेड और टू ब्लैक, बस ये प्रोसेस है। तो पहली बार रेड बॉल को ड्रोन करने की प्रोबेबिलिटी क्या लिखोगे, सीधे सीधे वन बाई थ्री, क्योंकि एक ही बॉल है ना red, one by three into second time red ball drawn की probability once again two by four, दो बटे चार, ये लो। और थर्ड टाइम एक रेड बॉल अगेन ड्रोन करो तो क्या आएगा, थ्री बाई फाइव, ये लो, ये इसकी प्रोबेबिलिटी होगी। इसका मतलब क्या, तीनों बार रेड बॉल अगर ड्रोन हो उसकी प्रोबेबिलिटी होगी। तो देखो तीन से तीन चला गया तो कितना आ गया, वन बाई टेन आ गया। मतलब तीनों बार रेड बॉल आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई टेन है, तो एटलीस्ट वन बार ब्लू आने की प्रोबेबिलिटी के लिए क्या करोगे, वन में से माइनस कर दो, तो one minus one by ten आ गया nine by ten, nine by ten का मतलब पॉइंट नाइन, तो ये लो इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है, सिंपल। सेकेंड पार्ट में क्या बोला गया है, probability that exactly one blue ball is drawn is point two, मतलब केवल एक बार ब्लू बॉल आए। तो थोड़ा इसको थोड़ा क्या आप कर देते हैं और क्या है, एक बार ब्लू बॉल आनी चाहिए, इसका मतलब वो पहली बार ब्लू आ सकती है, अगली दोनों बार ब्लू नहीं है तो दोनों बार कैसी होगी आपकी, रेड होगी, ठीक है ना। सेकेंड बार आ सकती है, तीन केस बनेंगे इसमें। तो चलो एक केस देखते हैं पहले। पहली बार रेड बॉल आए तो पहली बार रेड आने पे क्या होगा, दो रेड दो ब्लैक। दूसरी बार भी आपकी रेड बॉल आए, या फिर एक काम करते हैं ना, इस केस को तो यहीं मैं एलिमिनेट कर देता हूं। सुनना बात को, पहली बार रेड है, दूसरी बार रेड है, और तीसरी बार बॉल कौन सी आनी चाहिए, पहली बार आपने बॉल ड्रॉन की रेड हो, सेकेंड टाइम भी रेड हो, और तीसरी टाइम आपकी बॉल हो white, sorry black, blue ball हो, तो तीसरी बार ब्लू होने पे क्या करोगे, इसको तीन कर देते हैं और इसको भी तीन कर देते हैं। यस सर, इसको थोड़ा केयरफुली कर देते हैं, कोई बात नहीं। वन ब्लू, तो क्या आ गया, थ्री रेड और थ्री, तो देखो एक बार ब्लैक बॉल है तो एक बार ब्लू बॉल है, तीसरी बार में आई, अगली बार क्या करो, वो दूसरी बार में आ सकती है, पहली बार में भी आ सकती है, तो दूसरी बार में लाने के लिए इसको बी कर देते हैं कि पहली बार रेड हो दूसरी बार ब्लू हो, तो दूसरी बार ब्लू लोगे तो क्या होंगी, इसमें दो रेड होंगी और तीन ब्लू, और तीसरी बार अगेन मेरे को रेड को ड्रॉ करना है क्योंकि एक ही बार ब्लू वाला आनी चाहिए। तो तीसरी बार जब रेड बॉल लोगे तो क्या होगा, तीन रेड होंगी और तीन आपकी ब्लैक होंगी, ठीक है। और लास्ट केस क्या होगा, पहली बारी मेरी कौन सी बॉल आ जाए, ब्लू बॉल, तो फर्स्ट टाइम ब्लू बॉल होने की प्रोबेबिलिटी के लिए इसमें एक रेड कर दो, तीन ब्लू कर दोगे, फिर अगेन रेड लेना है तो अगेन रेड लोगे तो दो रेड तीन ब्लू, और अगेन रेड लोगे तो वंस अगेन तीन तीन का COMBINATION आ गया, ठीक है। अभी टेंशन मत लेना, एक ही उससे आंसर समझा दीजिएगा आपको। तो देखो आंसर कैसे लिखोगे, इसको हटा देते हैं। पहले, पहले वाले सीक्वेंस का आंसर देखो क्या होगा, पहली बार रेड, दूसरी बार रेड, तीसरी बार ब्लू, तो वन बाई थ्री आ गया, इंटू टू बाई फोर आ गया, इंटू वन ब्लू का मतलब टू बाई फाइव आ गया, ठीक है, प्लस, टेंशन मत लो। एक सेकंड केस का आंसर लिखो, पहली बार रेड आने की probability one by three into दूसरी बार ब्लैक आने की probability two by four into तीसरी बार रेड आने की probability two by five. Yes sir, तो आप खुद देखो ना, कोई सी बॉल कभी भी निकालो आगे पीछे, हमेशा ऊपर वन टू टू आ रहा है, नीचे तीन चार पांच आ रहा है, फिक्स है ना। तो अगली बार भी यही COMBINATION आने वाला है। तो क्या करना है, इसी को तीन बार मल्टीप्लाई करना है। तो देखो दो से दो चला गया, सॉरी इसको थ्री टाइम्स लिख सकते हैं ना, वन बाई थ्री इंटू, तो थोड़ा देखोगे तो दिख जाएगा आपको सबको, ठीक है। चलो टू से टू कैंसिल, थ्री से थ्री, तो वन बाई फाइव का मतलब कितना आंसर आ गया, पॉइंट टू। तो इसका ये भी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, इस तरीके से करना। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पार्ट क्या है, probability that all the drawn balls are red, सारी की सारी बॉल रेड हो, इसकी प्रोबेबिलिटी बतानी है। Given that all the drawn balls are of the same colour, point two. Simple question है तो कि find the probability that drawn balls are red, all the balls are red, तीनों की तीनों बॉल रेड हो की प्रोबेबिलिटी बताओ when all the drawn balls are of the same colour, कि सारी की सारी बॉल निकलेगी वो सेम कलर की हो। तो कुछ नहीं करना, इसमें सैंपल स्पेस का मतलब है तीनों बार रेड बॉल आए प्लस तीनों बार ब्लैक बॉल आए, और फेवरेबल केस का मतलब, सॉरी सैंपल स्पेस का मतलब है रेड रेड रेड, तो अभी लिखा था ना पहला आंसर पॉइंट नाइन, और उसका मीनिंग है तीनों बार आपकी ब्लैक बॉल आए, तो तीनों बार ब्लैक आने की प्रोबेबिलिटी लिख देना एक बार, ब्लैक ब्लैक में लिख देना आप सब, ठीक है ना। तो तीनों बार रेड आने की probability R R R plus तीनों बार ब्लू का मतलब ब्लू ब्लू की प्रोबेबिलिटी, ये तो आगे सैंपल स्पेस। और फेवरेबल केस का मतलब क्या है, ऑल थ्री टाइम्स अपन, ये कंडीशन प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन हो गया, P A upon B, P A upon B का मतलब probability of A intersection B upon P B, yes sir. और या फिर सीधे से समझ सकते हो आप, जिसकी प्रोबेबिलिटी पूछी गई है वो मेरा फेवरेबल केस है, तो फेवरेबल केस का मतलब है सारी की सारी बॉल आपकी रेड हो, सारी की सारी बॉल क्या हो बोलो, रेड हो। तो तीनों बार रेड आने की प्रोबेबिलिटी लिखी थी ना अभी, कितनी थी, एटलीस्ट वन ब्लू बॉल, कम से कम एक बॉल ब्लू बॉल हो, तो वन माइनस तीनों बार रेड आने की प्रोबेबिलिटी, तो तीनों बार रेड आने की प्रोबेबिलिटी आई थी आपकी वन बाई टेन, तो तीनों बार, तो सैंपल स्पेस तो आ गया three red plus three blue, तो तीनों बार रेड आने की प्रोबेबिलिटी वन बाई टेन है, और तीनों बार ब्लू के लिए क्या करोगे, लिख देना तीनों बार ब्लू में दोबारा ब्लू लेना, अगेन ब्लू लेना, ठीक है। और प्रोबेबिलिटी किसकी पूछी गई है, ड्रॉन बॉल्स आर रेड, तो बस इसको इनके सम से डिवाइड करोगे तो आपका आंसर मैच कर जाएगा, ठीक है। और अगला क्या है, probability that at least one red ball, तो at least one red ball में क्या करोगे, टोटल माइनस, इसमें ब्लू की बात की, इसमें रेड की बात की गई है, तो टोटल माइनस हमेशा मेरी ब्लू बॉल आए, तो तीनों बार ब्लू बॉल आने की प्रोबेबिलिटी आप लिखोगे, ठीक है ना। तो एज ए लिंक टाइप का क्वेश्चन हो गया आपका, ठीक है। चलो तो इसको कर सकते हैं, तो इसके अकॉर्डिंग वन टू ऑप्शन तो बता दिए मैंने, इस थ्री और फोर में से एक ऑप्शन और आने वाला है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन क्या है देखो, question number six is let Z one lies on the mod Z one equal to one, Z one Z one आपका mod Z equal to one पे लाई करता है, तो पुट कर दो इसको, तो क्या आ गया मोड जेड वन वन, और जेड टू अगले पे लाई करता है तो मोड जेड टू आपको टू गिवन है। Then which of the following option is true. सबसे पहले बताना है Z one plus Z two के मोड की मिनिमम वैल्यू, तो देखो ये फॉर्मूला सबको पता होना चाहिए, प्लस माइनस कुछ भी हो, ये आ गया mod Z one plus mod Z two, और इधर आ जाएगा mod Z one minus plus minus कुछ भी लगाओ। तो देखो जैसे फर्स्ट में तो क्या है Z one plus Z two के मोड की मैक्सिमम वैल्यू, तो इसकी मैक्स इसकी वैल्यू पुट कर दो, इसकी वैल्यू पुट कर दो, तो थ्री आ गया ना, तो Z one plus Z two का जो मोड है वो मैक्सिमम थ्री हो सकता है, तो करेक्ट ऑप्शन। अगला minimum value of two Z one minus Z two, तो ये लो two Z one minus Z two की चाहिए मिनिमम, तो मिनिमम के लिए इधर आ जाओ, तो क्या आ गया two mod Z one minus mod Z two. तो देखो मिनिमम की बात की गई है, तो देखो ना अगर जेड वन को वन लोगे तो टू आ गया, और मोड जेड टू को टू लोगे तो जीरो आ सकता है मिनिमम है। अरे अगर ये दोनों इक्वल बन जाएंगे तो जीरो आ गया, तो मोड जेड वन को वन ले लो, मोड जेड टू को टू ले लो आप, तो मिनिमम वैल्यू जीरो आ सकती है, तो ये भी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला maximum value of this part, तो मैक्सिमम इधर वाला साइन लोगे ना, less than two mod Z one plus mod Z two, तो मोड जेड वन वन है तो टू और टू फोर, यस सर ये भी सही आंसर आ गया। और अगला two Z one minus three Z two का मिनिमम, तो मिनिमम में क्या लिखोगे two mod Z one minus three mod Z two का मोड इज लेस देन, तो ये one two minus three one, इसका मिनिमम वैल्यू वन आ सकता है, जीरो फाइव तो कभी नहीं आ सकता, ठीक है। चलो तो इसका only one two three option correct होगा, ठीक है। उसके बाद सेवेंथ क्वेश्चन देखो, मल्टीपल का लास्ट क्वेश्चन है, two complex number Z one and Z two, if ये टू कॉम्प्लेक्स नंबर इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते तो बताओ कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो सकता है। तो कुछ नहीं करना इसमें, मेरे अकॉर्डिंग तो एक काम करते हैं, इसको मल्टीप्लाई कर दो आप, तो ये आ गया A C Z one Z two plus A D Z one Z two bar plus B से किया तो देखो B Z one bar sorry B C Z one bar Z two plus B D Z one bar Z two, ठीक है। इक्वल टू में क्या आएगा, राइट साइड में मल्टीप्लाई करो, देखो A C Z one Z two, A C Z one Z two plus B C Z one Z two bar plus A D Z one bar Z two plus B D Z one bar Z two. ये सर तो देखो ये चार टर्म तो कैंसिल आउट हो चुकी है। ये कैंसिल आउट करने के बाद थोड़ा मेरी तरफ देखना ब्लैक बोर्ड पे, इसको जब लेफ्ट में ट्रांसफर करूँ तो कॉमन आ गया ना, तो क्या आ गया A D minus B C Z one Z two bar equal to, इसको उधर ले जाओ चाहो तो, तो क्या आ गया अगेन, ये करने पे बेटा Z one bar Z two common लोगे तो Z one bar Z two common लोगे तो ब्रैकेट में क्या आ गया बताओ, अगेन आ गया ए डी माइनस के बी सी, तो इसको कैंसिल मत करना, इसको कॉमन लेके जीरो कर देना। अरे यार एक तरफ लेके आओगे तो कॉमन आ गया, तो ब्रैकेट में क्या गया Z one Z two bar minus Z one bar Z two zero, तो ये दोनों जीरो हो जाएंगे ना आपके। तो एक तो आ गया A D minus B C zero, तो A D minus B C zero मतलब A D equal to B C, तो ये लो फर्स्ट ऑप्शन आ गया इसके अकॉर्डिंग। और एक आ गया Z one bar Z two, sorry Z one Z two bar equal to Z one bar Z two. इसके अकॉर्डिंग देखो क्या करना है आपको, mod Z one mod Z two तो नहीं सकता ना, क्योंकि दोनों तरफ मोड लोगे तो ये तो कैंसिल आउट हो जाएगा दोनों तरफ। Argument of Z one equal to argument of Z two, इसमें एक काम करो, आप जेड वन को तो लेट कर दो आर वन पोलर फॉर्म में या आयलर फॉर्मूला ई वन, और जेड टू को are to की पावर आयोटा थीटा। इसका मतलब क्या है कि जेड वन का आर्गुमेंट थीटा वन है, जेड टू का आर्गुमेंट थीटा टू है। तो देखो जब इसमें पुट करो तो क्या जाएगा, आर वन are to तो दोनों तरफ कैंसिल आउट, इधर आ गया ई की power iota theta one into E की power minus iota theta two, इसको लिख सकते हैं ई की power iota theta one minus theta two और इक्वल टू ई की पावर आयोटा कितना उल्टा theta two minus theta one. इसको नीचे ले आओ और ऊपर लेके चल जाओ तो उल्टा हो जाएगा ना सेम, तो दो बार आ जाएगा ये टू ई की power iota theta one minus theta two equal to one, yes sir. और इतना आने के बाद ई की पावर आयोटा थीटा का मतलब cos theta plus iota sine theta, तो cos theta plus iota sine theta करोगे तो इसका इमेजिनरी पार्ट जीरो है और इसका इमेजिनरी पार्ट कितना आएगा sine two theta one minus theta two equal to zero. तो साइन की वैल्यू जीरो कब होती है, जीरो पे, तो सीधा आ गया theta one equal to theta two. तो then argument of Z one equal to argument of Z two, तो इसका एक ऑप्शन कौन सा होगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। इस तरीके से करना है। तो इस ठीक ठाक क्वेश्चन था। चलो अब नेक्स्ट पार्ट है अपना सेक्शन डी का, तो स्टार्ट करते हैं सेक्शन डी का question number first. Let f x equal to given है आपको limit t tends to zero, integration के अंदर गिवन है इंटीग्रेशन जीरो से एक्स है और अंदर वाला पार्ट गिवन क्या है t x square plus x t plus one की power two t plus two minus one upon e की power minus x into t d x. Then find the number of solution of the equation two f of minus mod x equal to one. तो चलो ये तो बाद में बात करेंगे नंबर ऑफ सॉल्यूशन की, पहले फंक्शन एफ एक्स को करते फाइंड आउट। तो देखो कैसे करना है इस क्वेश्चन को, इस लिमिट की बात करेंगे, इसको ऐसे लिखो f x equal to limit of t tends to zero integration zero से एक्स। देखो केयरफुली, सबसे पहले तो e की पावर माइनस एक्स इसको ऊपर लेके चले जाओ, तो क्या आ गया e की पावर x। ब्रैकेट में एक काम करते हैं अपन t से कर देते हैं सेपरेट डिवाइड, तो इधर करने पे तो t कैंसिल आउट हो गया, तो ओनली क्या आ गया एक्स स्क्वायर प्लस, या फिर चलो इसको ऐसे लिखते हैं अपन एक बार दोबारा, e की पावर x तो सबके साथ है तो इसको रखो बाहर, और ब्रैकेट ऐसे लगा देते, ठीक है, e की पावर दिस अपॉन टी करने पे तो ओनली आ गया एक्स स्क्वायर प्लस इसके नीचे टी आ जाएगा। कैसे आएगा ये? एक्स ब्रैकेट में t प्लस वन की power two t plus two minus के वन अपॉन टी आ गया। देखो इनटू क्या आ गया बोलो dx। अब ये सब आपको पता होना चाहिए सर मेरे अकॉर्डिंग। देखो इंटीग्रेशन की लिमिट है जीरो से एक्स, तो ये तो एक्स पे डिपेंड है ना, और लिमिट मेरी टी की है, तो इंटीग्रेशन की लिमिट तो एक्स पे डिपेंड है और लिमिट मेरी टी की है, तो आप लिमिट को अंदर अप्लाई कर सकते हो डायरेक्ट। कोई जरूरी नहीं कि पहले इंटीग्रेशन करो बाद में लिमिट लगाओ, क्योंकि इंटीग्रेशन की लिमिट तो एक्स पे डिपेंड है और लिमिट मेरी टी की है, तो इस लिमिट टी को अंदर लेके जाओगे तो सीधी सीधी बात है, इधर से तो लिमिट हटा सकते हैं ना, क्योंकि तो ओनली एक्स का फंक्शन है। तो एक तो आ गया जीरो से एक्स, एक्स स्क्वायर ई की power x d x, yes sir, plus इस पे लिमिट लगाओगे तो लिमिट आपकी टी पे लगाओगे आप, तो टी को जब जीरो पुट करोगे तो वन की power two, one minus one, ये जीरो बाई जीरो फॉर्म बनेगी। मतलब आपको limit t tends to zero पे इसको क्या करना पड़ेगा, सेपरेट सॉल्व करना पड़ेगा। तो चलो करते हैं इसको सेपरेट सॉल्व होगा, तो इसको अलग से देख लो, सॉरी। तो देखो कैसे करना है, limit of t tends to zero this part, तो इसको लिख लेते हैं अपन, t प्लस वन की power two t plus two minus one upon t, इस लिमिट को सोल्व करना है। और ये कौन सी फॉर्म है, जीरो बाई जीरो फॉर्म। तो देखो इसको करने का बेहतरीन तरीका यही है, आप इसमें लगा दो डीएल। तो डीएल के लिए बेटा आपको क्या करना पड़ेगा, इस ऊपर वाली पावर पर t प्लस वन की पावर टू टी प्लस टू का डिफ्रेंशिएशन, और इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे आप अलग से करना पड़ेगा, क्योंकि ये पावर की पावर पावर है, बेस की पावर, दोनों पावर अगर वेरिएबल है टी में तो इसको वायलेट करके लॉग लें, और लॉग लेने के बाद आप इसकी लिमिट लगा के सोल्व करोगे। या तो ऐसे कर सकते हो, या फिर एक काम करो, इसमें फटाफट से इसमें अपन t प्लस वन को p मान लेते हैं, जल्दी समझ में आएगा आपको। तो t प्लस वन को p लोगे तो देखो क्वेश्चन क्या आ गया, limit of p tends to one, ये आ गया p की पावर टू पी, तो उसको लिख सकते हैं ना p, अरे सही है ना, अरे टू कॉमन लोगे तो t प्लस वन, तो t की पावर टू पी और t की p की पावर टू पी को p की पावर p का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, और माइनस वन अपॉन आ गया t की जगह आ गया p माइनस वन। अब p को वन लेने पे again zero by zero form है। अब इसका डिफरेंशिएशन तो सिंपल है, कैसे, इसमें अगेन जब dA लगाओगे तो क्या आ गया, limit of p tends to one, हाँ पहले पावर का करोगे तो टू इंटू पी की पावर p, p की पावर p का मतलब है x की पावर x का डिफरेंशिएशन, और x की पावर x का डिफरेंशिएशन क्या लिखते हैं अपन, x की पावर x ब्रैकेट में वन प्लस एल एन एक्स, तो क्या लगोगे p की पावर p ब्रैकेट में वन प्लस एल एन पी, तो p की पावर p करोगे तो स्क्वायर आ गया और ब्रैकेट में आ गया अरे one plus L N P, yes sir ये कर सकते हो आप।
वन का जीरो, इधर वन आ गया, पी को वन लेने पे वन जीरो, तो सिंपल कितना आ गया, टू आ गया। मतलब इस इंटीग्रेशन की लिमिट मेरी टू आ चुकी है। तो चलो इसको पुट कर देते हैं, फिर क्वेश्चन को करते हैं अपन सॉल्व। तो क्या आ गया, f x equal to zero से एक्स ई की पावर एक्स, ब्रैकेट में आ गया एक्स स्क्वायर प्लस के टू एक्स। ये सर देखो ढंग से ये आ गया ना। और इतना आने के बाद इसको थोड़ा केयरफुली देखना, पता है क्या चीज है ये बेटा, डी अप इंटू, ये लो मजा आ जाएगा इसके बाद तो क्वेश्चन ये है, ये ई की पावर एक्स, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन है, इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो यही आने वाला है। तो इंटीग्रेशन से डिफरेंशिएशन हटाओगे तो सीधा क्या जाएगा, ये ई की power x into x square. ये मेरा आ गया function f x, simple. F x equal to क्या आ गया, एक्स स्क्वायर इंटू ई की पावर एक्स। इतना आने के बाद अब अपन क्वेश्चन को करते हैं, ध्यान रखना क्या है, f x equal to x square e की पावर एक्स है। लिख देते हैं इसको अपन, f x equal to x square e की पावर एक्स। क्वेश्चन में क्या पूछेगा, f of minus mod x equal to one के नंबर ऑफ सॉल्यूशन। तो एक काम करो ना, शायद टू और था इसमें, देख लेते हैं एक बार। हाँ टू और लगाना कोई बात नहीं, तो टू लगा देते अपना क्या जा रहा है। तो टू लोगे तो क्या आ गया, वन बाई टू आ गया ना, सॉरी, तो टू लगाने पे क्या आ गया है बोलो, वन बाई टू। तो देखो f of minus mod x के लिए क्या करोगे, एक्स की जगह पुट कर दो माइनस के मोड एक्स, तो ये आ गया, ये आ गया माइनस मोड एक्स का स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर होगा, और ई की पावर क्या आ गया, माइनस के मोड एक्स। यस सर, तो then f of minus mod x कितना आ गया, एक्स स्क्वायर अपॉन ई की पावर मोड एक्स। और एक बात सुनो मेरी तरफ, ये मेरा एक इवन फंक्शन है, क्योंकि एक्स को नेगेटिव पॉजिटिव कुछ भी लो, f of x equal to f of minus x होगा। इसका मतलब एक काम करते हैं, पहले एक्स ग्रेटर देन जीरो पे बात कर लो, तो इसको वाई मान लेते हैं अपन, तो वाई इक्वल टू क्या आ गया, एक्स स्क्वायर इंटू ई की पावर एक्स, या फिर एक्स स्क्वायर इंटू ई की पावर माइनस एक्स। अब इसका एक बार डी वाई डी कर देना, जैसे ही इसका डी वाई डी करोगे तो देखो जीरो पे तो वैल्यू जीरो आ रही है ना, फिर इसका लोकल मैक्सिमम आ जाएगा ऐसे, और इन्फिनिटी लेने पे इन्फिनिटी अपन इन्फिनिटी फॉर्म है, तो जब डी ए लगाओगे तो जीरो की तरफ टेंड करेगा। और इधर भी डायग्राम सेम बनेगा ऐसे, और ये जो मैक्सिमम वैल्यू है ये आपकी कुछ आने वाली है वन से बड़ी, मतलब ये हाफ से बड़ा आएगा। देख लो ना, ये जितना मेरे को पता है शायद वैल्यू टू पे आती है, ये चार बटे ई स्क्वायर आ जाएगा आपका, फोर बाई ई स्क्वायर। तो वन बाई टू की लाइन यहाँ से पास होगी, तो देन इसके टोटल फोर सोल्यूशन आपके आंसर में आएंगे, ठीक है ना। तो इस तरीके से करना क्वेश्चन को। चलो उसके बाद देखो थर्ड क्वेश्चन क्या है, आपको एफ एक्स गिवन है, <coughs> उसमें जी डैश एक्स गिवन है आपको, ठीक है। N one N two N T R, N one N two N three are denotes the number of local minima, local maxima and inflection point. तो बताओ N one plus N two plus N three क्या होगा, किसके, एफ ऑफ जी एक्स के। एफ ऑफ जी एक्स के local minima, local maxima, local minimum जो पॉइंट्स हैं उनका सम बताना है, नंबर ऑफ पॉइंट का सम। तो एक काम करो, इसको एक फंक्शन मान लेते हैं h x equal to f of g x, yes sir. तो देखो लोकल मिनिमा, लोकल मैक्सिमा या इन्फ्लेक्शन पॉइंट का मतलब क्या है कि फंक्शन मेरा कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल है, तो आप उस फंक्शन का करो डिफरेंशिएशन, और डिफरेंशिएशन करने के बाद उस फर्स्ट डेरिवेटिव के लिए जो नंबर लाइन ड्रॉ करोगे तो नंबर लाइन पे अगर आप प्लस माइनस प्लस माइनस की साइन स्कीम लगाओगे तो लेफ्ट से राइट में अगर प्लस से माइनस जाते हो तो लोकल मैक्सिमा, माइनस से प्लस में जाओगे तो लोकल मिनिमा, और साइन डज not change तो इन्फ्लेक्शन पॉइंट। बस इस पे ध्यान देना। तो क्या करें, इसका डिफरेंशिएशन क्या आ गया, h dash x equal to f dash g x into g dash x, yes sir. तो देखो एफ डैश जी एक्स, तो इसका जब एफ डैश एक्स करोगे तो क्या आ गया, x square plus x plus one, yes sir. और थोड़ा केयरफुली देखो, एफ डैश एक्स करने पे देखो ये क्वाड्रेटिक है और इसका डी नेगेटिव आ रहा है, और आपको पता है किसी भी क्वाड्रेटिक का डी नेगेटिव हो तो उसकी वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होती है, इनपुट चाहे कुछ भी हो। तो एफ डैश एक्स का डी नेगेटिव आ रहा है तो इनपुट कुछ भी लो, ये तो मेरा हमेशा पॉजिटिव है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा नंबर लाइन पे, ये तो वैल्यू आपकी पॉजिटिव हटाओ। और जी डैश एक्स ये रहा आपका, इसके फैक्टर कर दो सभी, क्या होंगे इसके factor, x minus three into x plus three, इसके factor x minus three into x minus one, इसके factor x minus one into x minus two, और लास्ट के फैक्टर होंगे x minus three into x plus one, ठीक है। इसको थोड़ा प्रॉपर फॉर्मेट में लिखते हैं इधर। सबसे पहले x माइनस थ्री एक बार आ गया, दो बार आ गया, तीन बार आ गया, लिख देते हैं x माइनस थ्री का क्यूब, उसके बाद x plus three only one time से लिख देते हैं, ये लो भाई x प्लस थ्री आ गया। x प्लस थ्री के बाद x माइनस वन आपका ट्वाइस है, दो बार लिख देते हैं, x माइनस वन का स्क्वायर, और उसके बाद कौन है बताओ, x माइनस टू लिख देते हैं, और x माइनस टू के बाद x प्लस वन, ठीक है, ध्यान रखना। दोबारा देख लेते हैं, x plus one one times है, x minus two one times है, x माइनस तीन मेरा तीन बार आ गया, x plus three one times और x माइनस वन का होल स्क्वायर आ गया, ठीक है। उसके बाद बनाओ नंबर लाइन, तो देखो ये थ्री पे जीरो होगा, ये माइनस थ्री पे जीरो है, ये माइनस वन पे, वन पे और टू पे आ गया ना। और उसके बाद सीधी बात है, या तो साइन प्लस से माइनस जाएगा या माइनस से प्लस, या sign does not change. Plus से माइनस जाएगा तो local minima, local maxima, plus plus minus minus होगा तो नाइदर, मतलब इन्फ्लेक्शन पॉइंट। तो उनका सम तो यही आने वाला है ना हमेशा, तो बस फाइव आंसर आ गया। और क्या स्कीम लगा सकते हो, प्लस माइनस स्क्वायर पे दोबारा प्लस, वन कहाँ चला गया, वन पे sign does not change, minus one पे साइन चेंज, साइन चेंज, ठीक है। तो प्लस से माइनस में जाओगे तो लोकल मैक्सिमा, लोकल मैक्सिमा, दो लोकल मैक्सिमा होंगे, माइनस से प्लस जाओगे तो लोकल मिनिमा, तो दो लोकल मिनिमा होंगे और एक होगा इन्फ्लेक्शन पॉइंट। तो टोटल क्या होंगे, फाइव आंसर फिल करने हैं आपको, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन क्या है, the number three numbers are selected at random with the replacement from one से टेन। वन से टेन में से आपको थ्री नंबर का सिलेक्शन करना है। The probability that minimum of the selected number is three और देयर मैक्सिमम इज सेवन, मतलब आपने उसमें से जो नंबर सेलेक्ट की थी उन सेलेक्टेड थ्री नंबर में से उनका मिनिमम थ्री है, मतलब सबसे छोटा नंबर थ्री होगा या मैक्सिमम सेवन, मतलब या तो मिनिमम नंबर तीन आना चाहिए और मैक्सिमम नंबर सेवन आ सकता है। तो एक काम करो, इसको तो नेम दे दो ए और इसको नेम दे दो बी, तो अपन को प्रोबेबिलिटी बतानी है पी ए यूनियन बी की। और आगे ना कि या तो मिनिमम थ्री हो और मिनिमम सॉरी मैक्सिमम सेवन हो, तो आप लिख सकते हो ना P A plus P B minus P A intersection B, लिख सकते हैं पी ए इंटरसेक्शन बी। ये लिखने के बाद पी ए का मतलब क्या है, मिनिमम तीन आने की प्रोबेबिलिटी, मिनिमम तीन तो आने ही आना चाहिए। तो एक काम करो ना, अपन को दस में से तीन नंबर लेने, तो सैंपल स्पेस तो आ गया टेन सी थ्री, मिनिमम तीन तो आने चाहिए, तो तीन तो ले लो आप, बचे कितने सात नंबर, सात में से कितने लेने दो, तो सेवन सी टू अपॉन आ गया ten C three, yes sir. Plus PB का मतलब मैक्सिमम सेवन आना चाहिए, तो चलो सेवन तो ले लिया मैंने, सेवन के बाद स्टार्टिंग में कितने बचे छह, तो छह में से कोई भी दो ले लो सिक्सटी टू माइनस, इस बार दोनों काम A and B both are, तो मिनिमम थ्री भी आना चाहिए और मैक्सिमम सेवन भी आना चाहिए, तो थ्री आ गया सेवन आ गया, कौन बचा चार पांच छह, तो छह में से केवल अब आपको एक नंबर लेना six C one, ten C three तो एलसीएम आ गया। सिंप्लीफाई करोगे तो आपको ये वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी, और इसको करना है k plus five upon forty की इक्विवेलेंट, जैसे ही करोगे तो के आपका आंसर आ जाएगा। और जितना मेरा पता है इसमें के की वैल्यू सिक्स आती है बेटा, ठीक है। चलो तो सिंपल क्वेश्चन था।
अगला क्वेश्चन क्या, अच्छा क्वेश्चन है। Suppose 28 objects are placed along a circle at equal distance, मतलब एक सर्किल पे इक्वल डिस्टेंस पे 28 ऑब्जेक्ट को रखा गया है, ठीक है। चलो, then the number of ways in which 3 objects can be selected from them show that. आपको इन 28 में से 3 ऑब्जेक्ट का सिलेक्शन करना है और ध्यान क्या रखना है, no 2 of 3 selected objects are adjacent, मतलब कोई भी 3 आपके कॉन्जिटिव नहीं हो सकते, लगातार नहीं लेने अपन को, तथा नॉर डायमेट्रिकली अपोजिट। डायमेट्रिकली का मतलब वो सारे के सारे अपोजिट साइन में नहीं होने चाहिए, नॉर डायमेट्रिकली। समझते इसका मीनिंग क्या है? जैसे लेट इधर देखो, ये एक सर्किल है आपका, टोटल 28 ऑब्जेक्ट्स हैं। सुनना बात को, एक ऑब्जेक्ट बना दिया, दूसरा, तीसरा, ऐसे बहुत सारे ऑब्जेक्ट है, थोड़ा समझने के लिए देखो क्या करना है। तीन ऑब्जेक्ट लेने तो पहला तो क्या है, नॉन कॉन्जिटिव लेने तीनों के तीनों। क्या लेने वो तीनों के तीनों नॉन कॉन्जिटिव, कोई भी दो लगातार नहीं आ सकते। और डायमेट्रिकली का मतलब क्या होगा, जैसे लेट ये तीनों इक्वल डिस्टेंस पे रखे हुए हैं, तो जैसे मैंने ये ले लिया तो इसका जो अपोजिट होगा उसको नहीं लेना है, ठीक है। तो जब आप 28 में से 3 लोगे तो केवल एक ही कॉम्बिनेशन हो सकता है कि दो आपके डायमेट्रिकली हो। जैसे ये A1 है मेरा, A1 का डायमेट्रिकली क्या होगा, A14 हो जाएगा आपका, A14 A15, अरे 14 14 बराबर कर दो ना, 14 नीचे 14 ऊपर, तो A1 से A14 ऊपर और नीचे, तो A1 का अपोजिट हो जाएगा A15। तो अगर ये दोनों आगे आपके, तो एक कोई सा भी लो ना, तो ये पॉसिबल कॉम्बिनेशन आपको सेलेक्ट नहीं करना है, डायमेट्रिकली वाला केस सेलेक्ट नहीं करना है। तो देखो कैसे करोगे इस क्वेश्चन को, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले काम करो, 28 में से आप सिंपल तीन ऑब्जेक्ट का सिलेक्शन करो। इसको रिवर्स करोगे ज्यादा बेटर है, अगर केसेज बनाओगे तो उसका मेथड है, पहला केस 28 में से तीनों के तीनों अपन को नॉन कॉन्जिटिव लेने हैं, तो 28 में से 3 नॉन कॉन्जिटिव ऑब्जेक्ट को लेने का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा सर्किल के लिए, n upon r into n minus r upon C R minus one. क्या होता है formula, n upon r into n minus r minus one C R minus one, उससे जाएगा नॉन कॉन्जिटिव का। प्लस अगर वो डायमेट्रिकली आते हैं तो डायमेट्रिकली में क्या करोगे कि तीनों नॉन कॉन्जिटिव लेने हैं अपन को, तो ये लेंथी प्रोसीजर है, तो उससे बचने का बेटर ऑप्शन यही है। ट्वेंटी सी थ्री लिखो, इस ट्वेंटी एट सी थ्री में क्या क्या हो सकता है, जब आप 28 में से तीन ऑब्जेक्ट लोगे तो तीनों के तीनों दूर दूर हो सकते हैं, एक वन बाई वन हो सकते हैं छोड़ के।
इस 28 सी थ्री में तीनों लगातार भी हो सकते हैं, उनके केसेज को हटाना है। दो पॉजिटिव हो सकते हैं और एक अलग हो सकता है, इसको इसको हटाना है। और 28 में से जब 3 लोगे तो हो सकता है दो ऑब्जेक्ट तो आपके डायमेट्रिकली हो और एक आपका कहीं अलग हो सकता है, उस केस को हटाना है। दो डायमेट्रिकली हैं और एक कहीं भी हो तो उस केस को भी आपको रिमूव करना है। तो देखो कैसे करोगे। पहला केस, तीनों के तीनों पॉजिटिव हो तो आपको पता होगा सर्किल पे एन ऑब्जेक्ट रखे हुए हैं, तो आपको उसमें से पॉजिटिव ऑब्जेक्ट लेने हैं, वो लगातार दो लो या लगातार तीन, आंसर हमेशा एन ही आता है। तो 28 में से पॉजिटिव 3 ऑब्जेक्ट लेने के तरीके 28 ही होंगे, तो ये तो आ गया ये। प्लस दो ऑब्जेक्ट पॉजिटिव हो तो जैसे लेट ए वन ए टू को आपने ले लिया, तो दो पॉजिटिव ऑब्जेक्ट लेने के तरीके क्या होंगे, 28, ए वन ए टू आ सकता है, ए टू ए थ्री, 28। ये तो दो पॉजिटिव ऑब्जेक्ट, ये तो 3 पॉजिटिव के हैं, ये दो पॉजिटिव के हैं। अब जब दो पॉजिटिव लिए तो तीसरा फिर दूर होना चाहिए ना। तो देखो ए वन ए टू आ गया तो आप इन दोनों को ले नहीं सकते, तो बचे कितने, 24, अरे टोटल 28 है, दो आपने लगातार लिए, अब तीसरा इन दोनों में से मत लेना, फिर तो 28 वाला जाएगा आंसर ये, फिर तो तीन पॉजिटिव वाले होंगे, तो दो पॉजिटिव लो, इन दोनों को छोड़ दो, बचे चौबीस, चौबीस में से कोई भी एक लो, तो इनटू में क्या आ गया 24, प्लस तीनों पॉजिटिव, दो पॉजिटिव, एक अलग। और थर्ड केस कौन सा होगा, अगर दूर दूर भी आते हैं तो एक कॉम्बिनेशन हो सकता है डायमेट्रिकली। तो एक बात सुनो, 28 ऑब्जेक्ट हैं और वो इक्वल डिस्टेंस पे रखे हुए हैं, प्लेस्ड हैं, तो टोटल डायमेट्रिकली कितने होंगे, 14 पेयर होंगे। टोटल 14 पेयर्स आपके डायमेट्रिकली होंगे, तो 14 पेयर में से कोई भी एक पेयर सेलेक्ट करो। अगर आपने एक पेयर सेलेक्ट किया, इसका मतलब दो ऑब्जेक्ट तो आपके पास आ चुके हैं, ठीक है। अब दो ऑब्जेक्ट आ चुके हैं तो बाकी तीसरा ऑब्जेक्ट आपका क्या हो सकता है, बाकी तीसरा जो ऑब्जेक्ट है वो क्या होगा। अब एक बात सुन लेना, आपने बोला सर दो ऑब्जेक्ट तो ये ले लो, बाकी ये कोई से भी ले लो ना, तो इस कोई से में माना ये आ गया, तो ये केस तो ऑलरेडी रिमूव कर सकते हैं ना, दो पॉजिटिव और एक दूर हो। जब आपने एक डायमेट्रिकली ले लिया आपने ए वन के साथ ए पंद्रह, तो अगले दो लेने के, अगला जो एक वर्टेक्स लेना वो कौन सा लोगे, इसको नहीं लेना है, इसके पास वाला नहीं लेना है और इनके पास वाला भी नहीं लेना है। इसका मतलब कितने हटा दो, एक दो, सॉरी वन टू थ्री, थ्री और थ्री सिक्स, समझे मेरी बात को। ये दोनों आ चुके हैं फोर्टीन सी वन। अब एक लेना है, इनके एडजेसेंसी को सेलेक्ट नहीं करना है, तो 28 में से 6 गए तो 22, तो 22 सी वन आ गए लो। ये वो मेथड है जिसमें या तो तीनों एक साथ आ सकते हैं, दो ऑब्जेक्ट एक साथ आ सकते हैं एक दूर, या दो डायमेट्रिकली आ सकते हैं और एक उनसे सेपरेट आ सकता है। तो इन केसेज को माइनस कर देना तो आपका आंसर आ जाएगा, वो अल्फा होगा, उसको अल्फा से डिवाइड कर देना इसको थ्री छप्पन को, तो सोल्व करने पे इसका आंसर 3 आता है। गुणा भाग खुद करना भाई इसके, ठीक है। चलो फोर्थ के बाद बारी आती है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की। हाँ, क्वेश्चन फिफ्थ भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा समझना। The number of integral point satisfying this part in the Argand plane for which z plus omega का square mod minus z plus omega के मोड का होल मोड इज मिनिमम। क्या मीनिंग है इसका देखो, एक आपको कॉम्प्लेक्स इक्वेशन गिवन है, इसको देखते हैं। Z माइनस वन का mod plus z plus one का mod is less than equal to four. इसका मीनिंग क्या है पता है आपको? इसको लिख सकते हैं ना, z की z1 से डिस्टेंस प्लस z की z2 से डिस्टेंस का मोड मेरा फोर है। यस सर, तो आपने पढ़ा होगा एक पॉइंट की दो पॉइंटों से डिस्टेंस का सम अगर कांस्टेंट है तो उसका लोकस ऑलवेज एक इलिप्स होता है। बट उसमें क्या मतलब लिखते हैं अपन, पी ए टू डी की बात करो, P A plus P B equal to two A, तो टू ए तो मेरा फोर आ गया, तो ए आ गया टू। और उसके बाद जेड वन जेड टू के बिटवीन जो डिस्टेंस है वो कितनी होती है, टू ए ई। जो जेड वन कितना वन जीरो, ये माइनस वन जीरो, तो इनके बिटवीन जो डिस्टेंस है तो क्या आ गया, जेड वन जेड टू का मतलब टू ए ई आ गया। और जेड वन जेड टू के बिटवीन डिस्टेंस आपकी टू है ना, तो ये टू आ गया, तो टू से टू चला गया, तो ए मेरा वन आ गया, ए वन है, ए आपका हाफ वन है, टू है, तो ई वन बाई टू आ गया। ए पता है, ई पता है, तो इसेंट्रिसिटी के फॉर्मूले से अपन बी निकाल सकते हैं, तो one minus B square upon A square, तो ई स्क्वायर तो वन बाई फोर सिंपल आ गया, B square upon A square equal to तीन बटे चार, ए स्क्वायर से चला गया तो बी आ गया रूट थ्री। यस सर, तो क्या पता चला, मतलब इसकी जब फोकाएं पता minus one zero one zero, तो सेंटर जीरो जीरो आ गया ना, मतलब ये आपका एक स्टैंडर्ड एलिप्स हो चुका है। ये लो, ये स्टैंडर्ड एलिप्स है मेरा। ये पॉइंट कितना है बताओ, ये टू कॉमा जीरो, ये माइनस टू कॉमा जीरो होगा, ठीक है ना। अब ये आने के बाद, और इसका इंटीरियर पोर्शन है, ध्यान रखना। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, जेड की ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा और ओमेगा क्या है आपके वन की पावर बाई थ्री के रूट से। इसका मीनिंग समझो पहली बात, ये कह रहा है इसकी वैल्यू मिनिमम आनी चाहिए। तो एक बात बताओ, ये बीच में माइनस आ रहा है ना, तो इसकी मिनी वैल्यू जीरो आ सकती है कब, जब जेड प्लस ओमेगा का mod equal to Z plus omega square का मोड। अगर इन दोनों का मोड आपका इक्वल बन जाए तो ये वैल्यू आपकी क्या आ सकती है बोलो, जीरो आ सकती है। क्या आ सकती है बोलो, ये वैल्यू अपनी जीरो आ सकती है। हाँ, तो देखो इसके बाद क्या करना अपन को, ठीक है ना। तो इस मोड की वैल्यू मिनिमम कब आ सकती है, तो मिनिमम मतलब जीरो आ सकती है कब, जब ये दोनों मोड आपके इक्वल बन जाए। तो क्या गया, जेड प्लस ओमेगा स्क्वायर का mod equal to Z plus omega का मोड। इसका मतलब क्या है, जेड की माइनस ओमेगा स्क्वायर से डिस्टेंस और जेड की माइनस ओमेगा से डिस्टेंस, तो ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू अपन क्या लिखते हैं बोलो, Minus half plus minus root three iota by two, ठीक है। तो एक काम करो, ये ओमेगा ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू है ना, इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो कितना जाएगा, one by two plus minus root three iota by two. मतलब जेड की इन दोनों पॉइंटों से डिस्टेंस सेम होगी ना, उस केस में ये इसका मॉडुलस आपका जीरो होगा। अरे यार इसका मतलब क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर जेड की माइनस ओमेगा स्क्वायर से डिस्टेंस और माइनस ओमेगा से डिस्टेंस अगर इक्वल है तो उस केस में क्या बोलोगे कि हाँ उस केस में ये दोनों इक्वल होंगे तो इसका डिटरमिनेंट, जिसका मॉडुलस वैल्यू मिनिमम जीरो आ सकती है। मतलब जेड की ये दो पॉइंट है आपके, एक पॉइंट तो आ गया one by two comma root three by two, मैंने माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, और अगला पॉइंट आ गया one by two comma minus के थ्री बाई टू। इन दोनों पॉइंटों की अगर जेड से डिस्टेंस सेम होगी उस केस में क्या बोलोगे कि हाँ इनकी वैल्यू सेम होगी दोनों की, तो उसका डिटरमिनेंट आप, उसका मोड आपका जीरो होगा। और ये आपने पढ़ा होगा सबने, दो पॉइंट से एक पॉइंट की डिस्टेंस सेम कब आ सकती है, जब वो वेरिएबल पॉइंट है वो उन दोनों के एंगल बाई सॉरी उनके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे लाई करता है। ये पढ़ा होगा सबने कि दो पॉइंट फिक्स हैं और एक पॉइंट की इन दोनों से डिस्टेंस सेम आ सकती है, वो इधर आ सकती है, मतलब इसके परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे सेम आ सकती है। तो देखो ये दो पॉइंट कौन से हैं, one by two comma root three by two तो कहीं इधर होगा और one by two comma minus root three by two इधर होगा, समझे। तो इन दोनों पॉइंटों को ही ज्वाइन करने वाली लाइन है, तो इसका मिड पॉइंट ये आ गया ना। तो अगर वो जो जेड है वो इस लाइन पे लाई करेगा ना, तो उसी केस में इसकी वैल्यू क्या हो सकती है, जीरो आ सकती है, ठीक है। जेड इधर ले लो आप, तो इस केस में इसकी वैल्यू क्या होगी बोलो, इक्वल होगी, तो वैल्यू इसको जीरो बना देगा, ठीक है। और जेड क्या है, इंटीजर बोला गया है कि number of integral point, Z को इंटीजर लाना है, तो देखो ना इंटीजर लाने के लिए ये पॉइंट ले सकता हूँ टू जीरो, तो इंटीजर है दोनों, तो हाँ अरे यार इस लाइन पे वो पॉइंट लिखने जो इंटीजर है, तो two comma zero minus two comma zero minus one comma zero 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 one zero, yes sir. तो टोटल फाइव पॉइंट्स ऐसे होंगे इस लाइन पे माइनस टू से टू के बिटवीन जो क्या होंगे इंटीग्रल कोऑर्डिनेट, तो इसका फाइव आंसर फिल करना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन क्या देखो, अल्फा गिवन है ई की power iota two pi by seven, F x एक फंक्शन गिवन है और value of this part is this part, then find the value of n is. देखो इस क्वेश्चन में क्या करना है, बेसिकली इसकी वैल्यू को इसकी इक्विवेलेंट करना। तो एक काम करो ना, इस सिग्मा में पुट कर दो उसको फटाफट पहले। अरे यार ये एफ एक्स है ना, इस एफ एक्स में क्या करो, एक्स की जगह पुट करो एक्स अल्फा की पावर are, तो एफ एक्स अल्फा की power r equal to A naught plus sigma k equal to one से ट्वेंटी ए के एक्स की जगह तो अल्फा की पावर आर के इंटू एक्स के, ये आ गया, ठीक है। अब इसका दोबारा सिग्मा लेना है, वो सिग्मा बाद में लेना, उससे पहले एक काम करते हैं, के आपका वेरिएबल है तो के आपका सब तरफ आने वाला है ना, तो जब के को पुट करोगे और अल्फा कितना है, देखो इसको थोड़ा केयरफुली देखो, जब के को वन से ट्वेंटी पुट करोगे इसमें, ठीक है, तो इसमें पुट करोगे तो देखो इसमें एक काम कर सकते हैं अपन, के को इसमें पुट करना अपन को अल्फा आर की पावर के, तो जब अल्फा आर की पावर के में पुट करोगे तो इसमें सिंपल ये कर सकते हैं, ये जो अल्फा गिवन है कितना है, अरे यार आप के को पुट करोगे ना तो बेटा ये जीपी बनने वाली है, क्या बनने वाली बोलो, एक जीपी बनने वाली है। और जब ये जीपी बनेगी तो देखो उस जीपी को सोल्व कैसे करना है, मेरी तरफ थोड़ा ध्यान देना। और आप चाहो तो एक काम करो, अपन आर की लिमिट और लगा देते हैं, आर की लिमिट, क्योंकि मेरे को इसमें दो दो वेरिएबल है, के भी आपका वेरिएबल है और आर भी आपका वेरिएबल है। तो चलो पहले एक काम करो, उसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर देते हैं। ए नॉट प्लस, हाँ के को अगर वन लोगे तो ए वन अल्फा की power r x plus a two alpha की पावर टू are कितना x square plus a three alpha की power three r x cube. ऐसे ये प्रोग्रामिंग आपकी चलेगी ट्वेंटी तक, टेंशन मत लो, हो जाएगा सब। ए ट्वेंटी एल क्या अल्फा की पावर ट्वेंटी के एक्स की पावर ट्वेंटी, सॉरी ये आर और था साथ में ट्वेंटी आर आएगा, कितना आएगा बोलो ट्वेंटी आर. इतना आने के बाद थोड़ा केयरफुली देखना, ये आ गया एफ ऑफ दिस पार्ट. अब इसका जब दोनों तरफ सिग्मा लोगे तो देखो सिग्मा कौन सा लेना है, जीरो से लेके सिक्स तक, देखो क्या आएगा, सिग्मा आर इक्वल टू जीरो से six f of x alpha की power r equal to a naught constant है तो इसका आपको सिग्मा लेना है, तो सिग्मा कितनी बार है, जीरो से सात बार, तो ये तो आ गया सेवन ए नॉट प्लस, अब थोड़ा केयरफुली देखना, इसका सिग्मा लोगे तो लिमिट लगाओगे आर की जीरो से सिक्स, तो लिमिट जब आर की जीरो से सिक्स लोगे तो आर की जीरो से सिक्स लेने पे क्या देगा, देखो अल्फा की पावर जीरो, अल्फा की पावर वन और अल्फा की पावर सिक्स, तो अल्फा की पावर जीरो बना गया ना, तो वन से लेके इसका सम चाहिए, तो जीपी है ना, तो जीपी का फॉर्मूला ए आर की power n minus one upon alpha minus one. तो आप केयरफुली देखो, अल्फा मेरा दिस पार्ट है, ई की power iota two pi by seven. तो बेटा एक बात बताओ, अल्फा की पावर अगर सेवन का मल्टीपल हो तो अल्फा की पावर सेवन का मल्टीपल लोगे तो क्या बन जाएगा, ई की पावर टू आयोटा पाई, और इसकी value cos two pi plus iota sine two pi one बन जाएगी। तो अल्फा की पावर अगर सेवन का मल्टीपल होगा तो ये वैल्यू आपकी वन बन जाएगी, बाकी केस में वैल्यू वन नहीं बनेगी, ठीक है ना। तो थोड़ा केयरफुली देखना मेरी तरफ सुनो। तो बेटा जब ये जब अल्फा की पावर are की बात करोगे आप, क्या करोगे, अल्फा की पावर are की बात, तो इस केस में क्या होगा, ये इसको जीरो बना देगा ना, क्योंकि अल्फा की पावर सेवन मेरा जीरो। ऐसे ही जब अल्फा की पावर टू are इसका सिग्मा लोगे तो इस बार क्या होगा, alpha square plus alpha four dot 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 alpha की पावर ट्वेल्व, क्या लिखोगे, अल्फा की पावर ट्वेल्व। इसको लिखोगे तो कुछ नहीं है, इस बार स्क्वायर आ जाएगा आपका। तो वंस अगेन इसमें भी टर्म तो सेवन ही है ना, इसमें भी टर्म क्या बोलो सेवन। आप चाहो तो एक काम करो, पहले कहां चला गया वो, इसको भी सोल्व कर सकते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो सीधी सीधी बात ये है, अगली बार में जब करोगे तो ये क्या आएगा, अल्फा स्क्वायर की power seven minus one upon alpha square minus one. तो देखो ये तो कुछ भी हो ना, ये सेवन दोबारा आ गया ना, तो इसको अगेन क्या बना देगा, जीरो बना देगा। क्या बना देगा इसको, जीरो। ऐसे ही चलते रहोगे तो देखो बीच में ए सेवन भी आ रहा होगा आपका, ऐसे ए सेवन अल्फा की पावर सेवन are x की पावर सेवन। तो बेटा जब अल्फा की पावर सेवन are लोगे ना, तो इसमें इसका कॉमन डिफरेंस, कॉमन रेशियो आएगा अल्फा की पावर सेवन, तो अल्फा की पावर सेवन में ये वाली प्रोसेस आने वाली है। और जब ये प्रोसेस होगी तो देखो जब अल्फा की पावर सेवन मेरा वन है तो जीरो बाई जीरो फॉर्म बनेगी। जैसे ही जब जीरो बाई जीरो फॉर्म बनाओगे तो इसको सोल्व करने पे इसकी वैल्यू सेवन आ जाएगी ना। क्यों? क्योंकि लिमिट अल्फा टेंस टू या अल्फा की पावर सेवन टेंस टू वन है, तो सीधा ये टेंस टू वन है, तो इसको एक्स मान लो, तो एक्स टेंस टू वन पे क्या आ गया, एक्स की power seven minus one upon x minus one. तो डीए लगाने पे इसकी वैल्यू क्या जाएगी सेवन। तो उसमें सिंपल सी बात ये होगी A one A two A three, जिसमें जो ये सेवन का मल्टीपल देगा तो ए नॉट तो सेवन ए नॉट आ गया, इसमें जब सेवन का मल्टीपल देगा तो ए सेवन और ए फोर्टी में, ए सेवन और ए फोर्टीन में क्या बनेगा, इधर सेवन की पावर फोर्टीन, सेवन की पावर फोर्टीन, तो वंस अगेन इसकी वैल्यू सेवन मिल जाएगी आपकी। और बाकी सारे केसेज में ये तो जीरो नहीं होगा, ऊपर वाला जीरो बन जाएगा, तो सबको क्या बना देगा जीरो। तो इससे केवल आने वाला seven A naught into seven A seven, A seven में क्या आएगा एक्स की power seven plus seven A fourteen x की पावर फोर्टीन। तो जैसे ही आप सेवन कॉमन लोगे तो देखो इस कंडीशन को फॉलो कर गया ना, एन को सेवन लेके देखो, seven common A naught plus A seven x की पावर सेवन, ए चौदह एक्स की पावर चौदह, तो एन की वैल्यू आपको इसकी सेवन फिल करनी है, ठीक है। इस तरीके से करोगे क्वेश्चन को, ठीक है। चले अच्छा क्वेश्चन है, कर सकते हैं।
और इसी के साथ इसका लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन ही बहुत खतरनाक क्वेश्चन है, सोचना पड़ेगा इसमें। एक इंटीग्रेशन को सॉल्व करना है बस, ठीक है। उसकी वैल्यू वन अपॉन की है, तो बताओ के अपॉन ट्वेंटी सिक्स की वैल्यू क्या होगी। तो देखो क्या करना है, ये दो सौ सात सी सेवन ही तो कॉन्स्टेंट है, बाहर आ गया, और इंटीग्रेशन है जीरो से वन एक्स की पावर टू हंड्रेड। समझने वाला क्वेश्चन है, सिमेट्री से देखना है इसको। इसमें यूज करेंगे अपन आईलेट बाई पार्ट्स। तो एक काम करते हैं, इसको तो मानते हैं सेकंड फंक्शन क्योंकि इसका इंटीग्रेशन कर सकते हैं, इसको मानते हैं फर्स्ट फंक्शन। तो देखो जब ये अप्लाई करोगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी दो सौ सॉरी टू हंड्रेड सेवन है, इसको तो कांस्टेंट है बाहर रखो। क्या करोगे, first function as it is, second का इंटीग्रेशन दो सौ एक बटे दो सौ एक, इस पे लिमिट लगा देना है जीरो से वन। तो देखो वन लगाने पे ये जीरो, जीरो लगाने पे ये जीरो, तो जीरो बन जाएगा, माइनस इंटीग्रेशन जीरो से वन, फर्स्ट का डिफरेंशिएशन करोगे तो सेवन आगे आ गया, वन माइनस एक्स की पावर सिक्स और माइनस एक्स का प्लस बना देगा, और इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स की पावर दो सौ एक बटा दो सौ एक डी एक्स। यस सर। तो जब इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये तो जीरो आ गया, हटाओ, तो रिमेनिंग पार्ट क्या आ गया, देखो two zero seven C seven, ये आ गया सेवन अपॉन दो सौ एक, इसको तो लो बाहर। और अब इंटीग्रेशन किसका करना है, जीरो से वन, वन माइनस एक्स की पावर सिक्स एक्स की पावर दो सौ एक, वही सेम इसको सेकंड लेट करो, इसको फर्स्ट लेट करोगे, जब फर्स्ट सेकंड लेट करोगे तो आई रेट लगाओगे तो ये लिखोगे पहले, इधर सिक्स होगा, इधर दो सौ दो बटे दो सौ दो, तो जीरो वन पे इसको जीरो बना देगा, मतलब बाद वाला ही पार्ट काम आएगा आपका। क्या होगा, बाद वाला पार्ट। तो देखो जब बाद वाले पार्ट को लिखोगे तो कितना आएगा, दो सौ सात सी सेवन, सेवन अपॉन दो सौ एक। और सिंपल सी बात है, first as it is, second का इंटीग्रेशन, फिर माइनस आएगा, फिर डिफरेंशिएट करने से इसको दोबारा प्लस, तो हमेशा प्लस में आने वाला है। तो कितना आएगा देखो, इंटीग्रेशन जीरो से वन, पावर आगे लोगे तो सिक्स आ गया, एक पावर कम कर दोगे, इसमें x की पावर दो सौ दो बटे दो सौ दो। यस सर, ऐसे ये करना पड़ेगा, सेवन टाइम्स इसमें बाई पार्ट्स लगाओगे आप, तो सेवन टाइम्स जब बाई पार्ट्स लगाओगे तो एक बात बताओ ना, वन माइनस एक्स की पावर सेवन का जब सेवन टाइम डिफरेंशिएट करोगे तो पहले सात बार आ गया, फिर छह, फिर चार, फिर पांच, फिर तीन, दो, एक, तो फैक्टर सेवन तो बाहर आ गया और ये बाद में वन बन जाएगा। ये सर। और जब इसका करोगे सेवन टाइम डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन तो क्या आएगा, देखो दूसरी बार में दो सौ दो बटे दो सौ दो आ रहा है, तीसरी बार में दो सौ तीन बटे दो सौ तीन, चौथी बार में दो सौ चार बटे दो सौ चार, तो सातवीं बार में क्या आएगा, एक्स की पावर दो सौ सात बटे दो सौ सात आ जाएगा। फाइनली इस क्वेश्चन में क्या आने वाला है देखो दोबारा, जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आ जाएगा, सॉरी Two zero seven C seven, ऊपर क्या आएगा, सेवन टाइम करोगे तो फैक्टोरियल सेवन आ गया ना, और अपॉन में क्या आ गया, पहले दो सौ एक आया था, फिर दो सौ दो आएगा, ऐसे चलोगे तो दो सौ सात, और रिमेनिंग पार्ट बच गया जीरो सेवन एक्स की पावर दो सौ सात। इसका दोबारा कर देना इंटीग्रेशन तो क्या जाएगा, एक्स की पावर दो सौ आठ बटे दो सौ आठ, तो वन पुट करने पे वन अपॉन एक्स की पावर दो सौ आठ आ गया, तो फाइनली ये वैल्यू देगा one upon two zero eight. Yes sir. इसके बाद जब इसका फैक्टोरियल ओपन करोगे एनसीआर का, तो क्या लिखोगे, factorial two zero seven upon factorial two hundred into factorial seven. ये लिखने के बाद देखो फैक्टोरियल सेवन से सेवन चला गया, इसको लिखोगे दो सौ सात से लेके दो सौ एक तक, और दो सौ कट गया ना, अरे इसको लिखो two two zero seven two zero six dot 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 two zero one into factorial two hundred, तो दो सौ सात से लेके ये सारा सारा कैंसिल, तो कितना आ गया one upon two zero eight. ये आ गया आपका कितना वन बाई के, इसी को क्वेश्चन है वन बाई के बोला गया है, तो के कितना आ गया दो सौ आठ और के टू जीरो वन आ गया। तो इसके बाद क्वेश्चन ने क्या बोला गया उसकी बात कर लेते हैं अपन। इसको छब्बीस से डिवाइड करो तो आठ छह की अड़तालीस हो गया सेट, तो दो सौ आठ में जब छब्बीस का भाग दोगे तो क्या आंसर आएगा इसका, एट आंसर आपको फिल करना है, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन करना है तो एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। चलो जाओ बेटा, thank you.